Hello everyone, welcome all of you to the daily news analysis for third of April twenty twenty-three. आज का न्यूज एनालिसिस थोड़ा लेट है, बट क्या है कि we are arranging to have the studio screen interactive panel जिससे हम पढ़ाते हैं क्लासेस में at our home premises itself. तो जिस वजह से थोड़े लॉजिस्टिकल इश्यूज आ रहे हैं, उसके बाद डीएनए घर से लेना मेरे लिए मुमकिन हो जाएगा, राइट। Now moving further, आज के न्यूज़पेपर एनालिसिस में हम बात करेंगे इंडिया जापान रिलेशंस की, राइट। तो इंडिया जापान रिलेशंस में जो एडिटोरियल आज आया है, प्रधानमंत्री जापान के हमारी कंट्री में आए थे, तो उनका क्या क्या कहना है वो चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। Now same sex union पे एक एडिटोरियल है, उसको भी डील करेंगे और न्यूज आर्टिकल भी है। Then Yamuna clean क्यों नहीं हुई, केजरीवाल ने ये कहा था, Kejriwal as the chief minister sir ने ये कहा था कि भाई यमुना जो है पूरी तरह से क्लीन हो जाएगी और मैं उसमें खुद डुबकी लगाने जाऊंगा, I will take a dip in the Yamuna after five years. लेकिन अब बोला जा रहा है कि जाओ नहा के आओ, राइट, because Yamuna में क्यों क्लीनिंग नहीं हुई। और साइंटिफिक साइड पे हम देखेंगे कि क्या क्या ऐसे हार्मफुल पार्टिकल्स या वाटर पोल्यूशन में क्या क्या रीजंस हैं और क्या क्या पार्टिकल्स पाए जाते हैं जिसकी वजह से यमुना क्लीन नहीं हो पा रही। Now text and context में the indictment against Donald Trump, indictment क्या होता है, कैसे राष्ट्रपति को इंडिक्ट किया जाता है यू एस ए में, थोड़ा सा हम ब्रीफली इसको समझेंगे। Border talks between Bhutan China, trilateral angle इसको जापान भूटान देने की कोशिश कर रहा है, जिससे कि India is not quite happy trilateral angle देने से। इंडिया और भूटान की एक फ्रेंडशिप ट्रीटी थी नाइनटीन फोर्टी नाइन की, फिर टू थाउजेंड सिक्स में इसे रिवाइज किया गया, जिससे कि भूटान इंडिया एक बायलैटरल इक्वल प्लेयर्स माने जाते हैं। लेकिन अब भूटान जो है चाइना को इसमें इंक्लूड कर रहा है, तो वो चाइना इंडिया को एक्सेप्टेबल नहीं है। Now Indian Council for Cultural Relations ने ये कहा है कि जो बच्चे हमारे यहाँ पढ़ने आते हैं नेपाल से, भूटान से, श्रीलंका से, राइट, ठीक है, तो उनमें क्या किया जाएगा कि उनको जो है फॉरेन एम्बेसडर की तरह इंडिया के दर्शन करवाए जाएंगे, इंडिया की जो गुडविल है उसको एनहांस करने के लिए। ये भी न्यूज आर्टिकल समझेंगे। Now Eravikulam national park में फर्नारियम फर्न्स को ग्रो करा जा रहा है, ठीक है, तो फर्नारियम क्या होता है इसको समझेंगे। भारत में सिक्स जी ट्रायल्स का फायदा क्या होगा, जो इंडियन इंडिया का भारत नेट प्रोग्राम जो लैग बिहाइंड कर रहा है, रूरल इंडिया भारत डिवाइड को, इंडिया और भारत डिवाइड किसे कहा जाता है, रूरल इंडिया पीछे रहता जा रहा है और अर्बन इंडिया आगे होता जा रहा है। अर्बन इंडिया में फाइव जी आ गया, सिक्स जी की बातें हो रही हैं, लेकिन रूरल इंडिया में टू जी भी अच्छे से नहीं चलता। काफ़ी हमारे गाँव में पैंतालीस हज़ार गाँव ऐसे हैं, ग्राम पंचायत ऐसी हैं जिनमें नहीं चलता। सिक्स जी का क्या फ़ायदा होगा। Then उसके साथ साथ रीयूजेबल साइंस एंड टेक्नोलॉजी की ये दो आर्टिकल्स हैं। रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल क्या होता है, राइट, इसको हम समझेंगे। Government to expand definition of political risk under export promotion guarantee scheme. Now, India wants to become dollar one trillion tourism economy by twenty forty-seven. जो हमारे minister of tourism है उनका ये कहना है, right. Now देखो एनालिसिस रहता है, थोड़ी देर भी हो जाती है कभी कभी, लेकिन क्वालिटी में कोई समझौता नहीं होगा और रेगुलरिटी में भी नहीं होगा। बस आप थोड़ा सा विश्वास रखो कि डी एन ए होगा ज़रूर, रेगुलरिटी से थोड़ा टाइम लगता है उसमें, right. Now India needs a national programme on autism, ये एडिटोरियल डील करेंगे। Beyond customs, government must find innovative solution. ये कहा जा रहा है कि भाई गवर्नमेंट ने ये कस्टम्स ड्यूटी को वेव ऑफ करने की बातें और ये सब तो कर दिया, लेकिन उसके बियॉन्ड जाने की जरूरत है, right. National programme on autism, जो बच्चे थोड़ा धीमी गति से सोचते हैं, सुनने की कैपेसिटी कम होती है, राइट, तो उस ऑटिज्म से डील करने के लिए हमारी कंट्री में इनके केसेस ऐसे बच्चों के बढ़ रहे हैं, राइट, जिनका थोड़ा स्लो पेस में वो रिएक्ट रिस्पॉन्ड कर पाते हैं। Now no sayonara for Japan India you know Pacific relations in Indo Pacific geopolitics. अभी जैसे जापान के प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर इंडिया में आए थे, तो इसका मतलब सयोनारा का होता है गुड बाय, ठीक है। तो राइटर ये कह रहे हैं there is no good bye for Japan in Indo Pacific geopolitics. Japan और भी ज्यादा एंगेज होना चाह रहा है जियोपॉलिटिक्स में इंडो पैसिफिक के। Freedom of navigation, rule of law, China के जो इंकर्जन्स हैं, जापान के भी कुछ आइलैंड्स हैं वो इसमें इंक्लूडेड हैं। तो ये सारी चीज़ों के मद्देनजर जापान बढ़ चढ़ के इसमें पार्टिसिपेट करना चाह रहा है। तो सेम सेक्स मैरिज के ऊपर एडिटोरियल है, राइटर्स का क्या कहना है इसको भी देखेंगे। अनरियलिस्टिक बजट तेलंगाना से रिलेटेड है, हम लोग UPSC के लिए कर रहे हैं तो इसको स्किप करेंगे। Telangana stands out in C C T V surveillance, तो C C T V surveillance cell Telangana ने बनाया, वो सब चीजें। नाउ ये one of my favourite quotes है, one who wins without problem it's just a victory, but one who wins with a lot of troubles, but one who wins with a lot of troubles that is history. आपने देखा होगा जिन लोगों की केस में फेलियर के बाद बार बार फेलियर्स आए, चैलेंजेस आए, ठीक है, उन्होंने जो आईएएस आईपीएस तो खैर ठीक है एक बड़ा एम है, लेकिन उनकी लाइफ हिस्ट्री में आप देखोगे वही ऊंचे पहुंच पाए, राइट, वही इतनी ऊंचाई पे पहुंच गए जितने की जिनको सक्सेस जल्दी मिली वो रिजाइन करके बैठ गए। मतलब समझ रहे हो ना मैं कहाँ इशारा कर रहा हूँ, वहां पे नहीं जाना है हमें जहां मैं कह रहा हूँ या जहां तुम सोच रहे हो, ठीक। पॉइंट क्या है, जिन लोगों को सफलता के रास्ते में संघर्ष करना पड़ा ना, उनकी फाउंडेशन और स्ट्रांग हो गई। तो जब रास्ते में तुम्हारे प्रॉब्लम आ रही हो, प्रैक्टिकली बता रहा हूँ ये ये नहीं कि मॉरलिटी मैं यहाँ पे बाबा बन रहा हूँ, नहीं, जिन लोगों की लाइफ में प्रॉब्लम आई या तुम्हारी लाइफ में अगर प्रॉब्लम्स आ रही है ना, तुम्हारे दोस्त को, तुम्हारे रिलेटिव्स को वो चीज़ आसान से मिल गई, लेकिन तुम्हें खुद की रोटी तोड़नी पड़ रही है, या तुम्हें जॉब के साथ प्रिपरेशन करनी पड़ रही है, या तुम्हारी लाइफ उतनी स्मूथ स्मूथ नहीं है। तुम देखोगे कि भाई आगे चल के जब इन डॉट्स को कनेक्ट करोगे, स्टीव जॉब्स की भाषा में अगर हम देखें कनेक्टिंग the dots, तो वो चीज़ें तुम्हें किसी चीज़ के लिए बुलंद बना रही हैं, राइट। वो चीज़ को समझना कि वो चीज़ें तुम्हें किसी और चीज़ के लिए तैयार कर रही है जो तुम्हें बाद में चल के समझ में आएंगी। तो सिर्फ विक्ट्री नहीं चाहिए, ऐसी विक्ट्री क्रिएट करना कि हिस्ट्री लिखने के लायक बन सको। मूविंग फर्दर, बात और जज्बात दोनों समझना। ये न्यूज़ आर्टिकल को हम समझेंगे। जो फेथ लीडर्स हैं, जो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो कभी एक नहीं होते, वो भी एक रेयर यूनिटी दिखा रहे हैं सेम सेक्स यूनियन पे, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट धर्मों में हमारे जो चीज़ें हैं उनको रिकग्नाइज नहीं किया जाता कि भाई सेम सेक्स मैरिज है, बच्चा होगा वो पापा पापा बुलाएगा या मम्मी मम्मी बुलाएगा, है ना। अगर मान लो विद ड्यू रिस्पेक्ट किसी दो लेस्बियन कपल की शादी होती है तो दोनों मम्मियाँ हो जाएंगी, है ना, या फिर दोनों पापा हो जाएंगे अगर गेज में शादी होती है। तो समाज क्या इसके लिए रेडी है? उन बच्चों के ऊपर जो जो अडॉप्ट किए जाएंगे, उनकी साइकी के ऊपर, उनकी साइकोलॉजी के ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा, ठीक है। सरकार का ये कहना है कि भाई सुप्रीम कोर्ट, आपको हमने आपके खेमे में बॉल डाली थी, हमने ही आपको बक पास किया था कि आप डिसाइड करो कि क्या सेक्शन तीन सौ सतहत्तर होमोसेक्सुअलिटी क्रिमिनलाइज होना चाहिए या डीक्रिमिनलाइज होना चाहिए, ठीक है। इसको डीक्रिमिनलाइज करना एक बात थी, लेकिन अब आप सुप्रीम कोर्ट ये भी कह दे रहे हो कि नहीं, same sex section तीन सौ सतहत्तर डीक्रिमिनलाइज होने का मतलब ये है कि अब पुलिस अगर दो गेज या दो lesbians, with all due respect guys, ठीक है, दो गेज कोई अगर हो तो बुरा मत मानना, मतलब मैं कुछ जेंडर न्यूट्रल टर्म्स में ही समझाना चाह रहा हूँ। दो लेस्बियंस जैसे अगर एक inter you know sex couple पाया जाता है, मेल फीमेल होटल में पाए जाते हैं या कहीं पे चेक इन करते हैं, उनको फ्राउन अपॉन नहीं किया जाता। वैसे ही प्रशासन या प्राइवेट हॉस्पिटल्स, होटल्स या फिर ऐसी फैसिलिटीज गेज को फ्राउन अपॉन नहीं करेंगी, लेस्बियंस को फ्राउन अपॉन नहीं करेंगी, एटलीस्ट पुलिस उनको क्रिमिनल नजरों से नहीं देखेगी, बस इतना। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि सेक्शन तीन सौ सतहत्तर के डीक्रिमिनलाइज होने के बाद ipso facto, by virtue of this fact on its own, अपने आप इंटरसेक्स मैरिजेस या सेम सेक्स मैरिजेस लीगलाइज हो जाएंगी, ये कहना गलत है। तो हमारे समाज के लीडर्स का या जो धर्म के ठेकेदार हैं उनका ये कहना है कि ये गलत है, जो कि कुछ हद तक मैं भी सही मानता हूँ कि भाई अगर सेम सेक्स मैरिजेस इंडिया की कल्चर में अभी वो पड़ाव नहीं आया, we haven't yet reached that kind of maturity या जो भी कहो मॉडर्निटी, सो कॉल्ड मॉडर्निटी या जो भी, कि भाई हम सेम सेक्स मैरिजेस, क्योंकि फिर इसमें क्या है कि फिर सक्सेशन ऑफ प्रॉपर्टी के भी नियम आ रहे हैं, राइट। कुछ माँ बाप क्या करते हैं कि अपने बच्चों को वसीयत में लिख देते हैं कि जब ये शादी कर लेगा तब इसको प्रॉपर्टी मिलेगी, जब ये शादी कर लेंगी बेटी तब उसको प्रॉपर्टी मिल जाएगी, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों में अब वो शादी कराया किसी सेम सेक्स से और हो सकता है फादर उसको प्रॉपर्टी नहीं देना चाहते थे या जो भी है, है ना, तो ऐसी चीज़ में दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। हम अनंत अंबानी की बात बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, ठीक। Now J V I S ten नाम के टेलीग्राम चैनल से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो पी डी एफ को न्यूज़पेपर के। और इसके साथ साथ ये कल से कोशिश रहेगी कि सुबह ही ये कौन कौन से न्यूज़ क्लिपिंग्स आपको पढ़नी है, ये इंडेक्स आपको टेलीग्राम पे ही मिल जाए। तो even as the newspaper analysis is in the making, जब तक हम न्यूज़पेपर एनालिसिस बना रहे होते हैं तो we will try to share this along with you know important news clippings and all, so that on your own also you can see the important articles. Now जिन बच्चे जो बच्चे बिल्कुल बिगिनर हैं उनके लिए तो ये मैंने समझा दिया। जमाते इस्लामी हिंद, जमाते उलामाए Hind, communion of churches and Akal Takht, Ajmer Dargah के रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ, जैन गुरुज के रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ इन्होंने कंसर्न्स रेज करे हैं सेम सेक्स मैरिजेस को लेके। मैं हमेशा ये कहता आया हूं कि जुडिशियलाइजेशन ऑफ गवर्नेंस नहीं होना देना चाहिए। मतलब सरकार को तीन सौ सतहत्तर सेक्शन को खुद ही रिपील करना चाहिए था, डिलीट करना चाहिए था। अब सरकार ने जब इसको जुडिशियलाइज कर दिया, ट्रिपल तलाक जैसे मैटर को जुडिशियलाइज कर दिया, जहां पे सामाजिक दिक्कत हो सकती है ना, वहां पे सरकार सुप्रीम कोर्ट के खेमे में बॉल डाल देती है कि सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगा, जो कि सही भी है। लेकिन जो काम आपको दिख रहा है कि गलत लॉ है, you know anarchic है, या फिर ये कह ले कि एज ओल्ड है, out of sync with times है सेक्शन तीन सौ सतहत्तर, तो आप उसको खुद ही डिलीट कर दो, रिपील कर दो। लेकिन अब आपको ये समझना होगा कि पॉलिटिकल पार्टी जो पावर में रहती है उसको मेन स्ट्रीम समाज को, मेजॉरिटेरियन वोट को देखना होता है। अब मेजॉरिटेरियन वोट को देखते हुए उन्होंने क्या किया, नहीं रिपील करेंगे। अगर रिपील करेंगे तो ये बोला जाएगा कि हैया बीजेपी ने जो है, जो पंडित लोग हैं या जो भी उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी ऑफ वोटर्स है, बीजेपी ने गेज को अलाउ कर दिया है, छड़ों छड़ों को अलाउ कर दिया, मुंडा साडा डोली चढ़ाएंगे, ये सब बातें होने लगती हैं। तो बीजेपी का या कांग्रेस का वोट का लॉस होगा, वोटों का नुकसान होगा, है ना। जो मेन स्ट्रीम, जो मेजॉरिटेरियन सोसाइटी है, जिनके वोट से जीतती है पार्टी, वो नाराज हो जाएंगे। इसलिए गवर्नमेंट्स इन पावर क्या करती हैं, चाहे कांग्रेस हो, बीजेपी हो, चाहे आम आदमी पार्टी हो, वो ये करते हैं कि भैया ये चीज़ जो है उनको दे दो, सुप्रीम कोर्ट या जुडिशरी को दे दो, वो डिसाइड करेंगे। अब जुडिशरी ने डिसाइड किया तो जुडिशरी ने ये भी कहना शुरू कर दिया कि सेम सेक्स मैरिज अलाउड होगी। इससे सरकार को दिक्कत है कि अगर सेम सेक्स मैरिज होगी तो फिर समाज को एक्सेप्टेबल नहीं होगा। It is against the natural family order, apart from being in contravention of their differing scriptures, right. जो रिलीजियस स्क्रिप्चर्स हैं वो भी इस बात से अग्री नहीं करते। किसी भी धर्म में, किसी भी वेद पुराण में, गीता में, कुरान में कहीं पे नहीं लिखा कि हाँ लड़का लड़का और लड़की लड़की में शादी हो सकती है, राइट।
<clears throat> तो ये सारी चीज़ें हैं। अब इनको दिक्कत ये है मेंटेनेंस, बंडल ऑफ राइट्स जो शादी के साथ आते हैं, maintenance rights, inheritance rights, guardianship of children, custody. By these petitions, अब देखो दिक्कतें वैलिड भी हैं। जब किसी कपल में शादी में शादी के बाद मान लो दिक्कत आती है और वो बच्चे के राइट्स को लेके कोर्ट में जाते हैं, कोर्ट ये कहता है कि इन ऑर्डिनरीली ज़्यादातर केसेस में ये कहा जाता है कि महिला को ये राइट्स दिए जाएंगे, है ना, female mother would be in a better position. अब यहाँ पे दोनों ही फीमेल्स होंगी लेस्बियंस के केस में, ठीक है, तो ये बोला जाएगा कि ये मदर थोड़ा ज़्यादा सहानुभूति वाली लग रही है, इनको कस्टडी दे दो, या फिर ये बोला जाएगा छः महीने। तो मतलब समझ रहे हो कि कितने सारे ऐसी चीज़ें अफेक्ट होंगी, ऐसे लॉज अफेक्ट होंगे गार्जियनशिप के, मेंटेनेंस के, राइट, वो सारी चीज़ें। फिर आगे हमारा जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेसेस होते हैं, है ना, तो उनकी inheritance in ordinarily in you know ordinarily लड़कों को दी जाती है। अब यहाँ पे हो जाएगा कि लड़की लड़की ने शादी कर ली या लड़के ने लड़के से शादी कर ली, उस लड़के को पिता को नहीं देनी, ये सारी दिक्कतें होने लग जाएंगी। By these petitions the petitioners are seeking the to dilute the concept of marriage by introducing this free floating concept. तो ये सारी चीजें हैं, इन्होंने खुद ने कोर्ट में पिटीशन फाइल किया है। अब हमारे लिए यहाँ पे दो जजमेंट्स इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। Lata Singh versus state of Uttar Pradesh में पहली दफा दो हज़ार छह में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि right of an individual to marry a person of their choice and recognised the same as a fundamental right. Clear? Then in India same sex relations were not recognised up until two thousand eighteen. तो सेम सेक्स, जब ये जो नवतेज सिंह जौहर जजमेंट आया, ये आपको नोट करना है। नवतेज सिंह जौहर जजमेंट कब आया? दो हज़ार सत्रह की राइट टू प्रिवेसी जजमेंट, यानी कि रिवाइज करवा दे रहा हूं, पुट्टा स्वामी जजमेंट के बाद आर्टिकल यहाँ पे लिखा है, ये सेक्शन तीन सौ सतहत्तर है I P C का, ठीक, जो कि पुलिस को ये पावर देता था कि अगर कोई ऐसा अगेंस्ट the, ऐसा मतलब कैसा, against the natural order of nature कोई सेक्सुअल रिलेशंस में या ऐसी चीजों में इंडल्ज होगा तो उसको पुलिस पकड़ के ले जाएगी, ठीक है। तो वो कोर्स ऑफ नेचर के अगेंस्ट माना जाता था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि नहीं, राइट टू प्रिवेसी में sexual orientation of a person is his or her own choice, is a matter of the person choice. तो वो पर्सन का अपना निजी मामला है कि वो उसको किसकी तरफ ज्यादा झुकाव है, लड़के की तरफ या लड़की की तरफ, ठीक। लेकिन इसका इंपैक्ट ये हो गया कि फिर भाई इनके बीच में शादी भी अलाउड होगी। अगर सेक्शन तीन सौ सतहत्तर होमोसेक्सुअलिटी को क्रिमिनलाइज करने वाला ये सेक्शन डीक्रिमिनलाइज कर दिया, यानी कि इसके लिए कानूनन कोई सजा नहीं होगी, तो क्या हम इससे ipso facto by virtue of this fact हम ये मान लें कि अब इससे शादी भी अलाउड हो जाएगी? नहीं होगी, है ना। तो ये याचिका, ये पिटीशन ये फाइल करा जा रहा है कि नहीं, इससे और ज़्यादा पेंडोरास बॉक्स खुल जाएगा, जैसा मैंने पीछे समझाया। क्लियर? बिफोर क्या था, आफ्टर क्या था, पीडीएफ गाइस डाउनलोड करोगे आप तो उससे पता लगा लोगे, ठीक है। Global scenario, only thirty two countries around the world recognise gay marriage. तो आपको अपने आंसर को सब्सटैंशिएट करते हुए ये थोड़ा सा साइट कर सकते हो। In most countries that allow same sex marriage, marriage by equality was introduced by legislation not by the court orders. जिन भी कंट्रीज में marriage of same sex, marriage equality introduce करा गया है, वो पार्लियामेंट के एक्शंस के द्वारा किया गया है, <clears throat> ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं ना। होमोसेक्सुअलिटी एक्ट, देखो मैं क्या कहता हूँ ना, ऐसे इश्यूज पे हम एक इंटीग्रेटेड पिक्चर भी लेके चलनी होगी एसे के लिए। जो ये कमेंट आया है राखी, उसके कॉन्टेक्स्ट में मैं आपको बता रहा हूँ, हमारा सोसाइटल जो सोशल फैब्रिक है वो डिटेरियरेट हो रहा है या जो भी हो रहा है। अब यहाँ पे देखोगे कि लिव इन रिलेशंस भी आगे एडिटोरियल में हम बात करेंगे, फिर एडल्ट्री भी सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ कर दी, फीमेल एडल्ट्री, मेल एडल्ट्री, यानी कि शादी के बाहर भी संबंध एस्टैब्लिश किए जा सकते हैं। फोर बाउंड्स ऑफ मैरिज के आउटसाइड इनको लीगल माना जाएगा कि चलो दिल बहलाओ, राइट। पहले ये मेल शॉविनिस्टिक सोसाइटी, मर्द मर्द प्रधान समाज होने के चलते ये अलाउड होता था, लेकिन अब ये फीमेल्स को भी अलाउड हो गया। और इसे पकड़े जाने के बाद this can not be considered as a ground for divorce, ठीक है। तो अगर ये सारी चीज़ें होने लग रही हैं ना, ये हमारे सोशल सोशल फैब्रिक का डिटेरियरेशन हो रहा है, मतलब ये नहीं होना चाहिए, होना चाहिए, ये open to one's thought process है। अब फिर फिर हमारी कंट्री में भी क्या होगा, जैसे स्टीव जॉब्स को विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट उनको पता ही नहीं था कि उनके अवैध माँ कौन है, उनके पिता कौन है, नहीं पता था, but he went on to write the history. वैसे ही आप लोग देखते हो वो स्पाइडरमैन मूवी में वो उड़ता छलांगे लगाता है, उसको भी नहीं पता था उसके असली माँ बाप कौन है। तो यू एस का ये वेस्टर्न कल्चर है, यहीं से टर्म आया है बास्टर्ड, मतलब समझ रहे हो। अब वो गलत है या सही वो एक अलग बात है, हम उस पर नहीं जा रहे, लेकिन इंडियन ट्रेडिशन के हिसाब से ये चीज़ें जलप नहीं होती। Having said that, my individual take is कि भाई ठीक है जो चल रहा है, मतलब गेज को अपने राइट्स होने चाहिए, लेस्बियंस को अपने राइट्स होने चाहिए, with all due respect to all the sections of society. Now gay marriage was recognised by the by a court ruling in only ten countries. हमारी कंट्री में क्योंकि गे मैरिजेस को या मैरिज इक्वालिटी को जुडिशरी इंटरफेयर करके डिक्लेयर कर रही है, इस पे आपत्ति है। इस पे जो ऑब्जेक्शंस रेज कर रहे हैं रिलीजियस एलिमेंट्स, जो हमने पीछे नाम देखे जमात इस्लामी ये सब है ना, उनका ये कहना है कि जिन कंट्रीज में ये इंट्रोड्यूस भी किया गया है ना, सिर्फ दस कंट्रीज में जुडिशरी ने किया है, लेकिन बाकी की बाईस कंट्रीज में सरकार ने, पार्लियामेंट जो समाज की विल को रिप्रेजेंट करती है, उन्होंने किया है। दो हज़ार पंद्रह में यू एस सुप्रीम कोर्ट ने पांच चार की रूलिंग से, यानी कि नौ जजी अदालत में, नाइन जजेस बेंच में फाइव जजेस इन फेवर, उन्होंने गे मैरिज को दो हज़ार पंद्रह में रिकॉग्नाइज किया था। ठीक है, तो ये सारी चीजें चल रही हैं। Now centre ने ये कहा है सुप्रीम कोर्ट को कि नहीं, हम ये नहीं होने देंगे। डीक्रिमिनलाइजेशन एक बात थी, लेकिन decriminalisation of section three seventy seven of I P C does not automatically translate into fundamental right for the same sex couples to marry. Got it? आगे चलते हैं। आर्टिकल, अब यहाँ पे एक और चीज है, सरकार ने बोला कि ठीक है, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के तहत आपने आर्टिकल पंद्रह में नियति के तहत आपने सेक्शन तीन सौ सतहत्तर को क्या कर दिया, स्क्रैप कर दिया, या इसको अल्ट्रा वायर्स दी कॉन्स्टिट्यूशन बता दिया कि ये गलत है। यहां तक तो so far so good for the Supreme Court. लेकिन सरकार ये कह रही है कि you have to also read, judiciary should also give equal importance to the term procedure established by law, क्योंकि आर्टिकल इक्कीस ये ये कहता है right to life subject to procedure established by law. Since the the privacy or the freedom of privacy given under Article twenty-one is subject to procedure established by law, तो उसको ध्यान में रखते हुए same sex marriage cannot be expanded, same cannot be expanded to include the fundamental right for a same sex marriage. Let us do it by, let the parliament do it by establishing a procedure. मतलब judiciary जो है, due process of law, article fourteen fifteen, prohibition of discrimination on the basis of religion, race, caste, sex, यहाँ पे sex का मैटर है, and place of birth, ये करते हुए जुडिशरी ठीक कर रही है कि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, डिस्क्रिमिनेशन पे प्रोहिबिशन आप लगा रहे हो वहां तक ठीक है, लेकिन पार्लियामेंट ये कह रहा है कि आपको पार्लियामेंट का right to establish the procedure around freedom of privacy उसको आपको करने देना चाहिए। ठीक, तो वो पार्लियामेंट का ड्यूटी है, क्योंकि पार्लियामेंट समाज का मिरर होता है। Parliament you know represents the mirror image of the society और it exercises the representation of right of representation of the society because parliamentarians are elected by the society. तो ये सारी चीजें, तो institution of marriage has certain sanctity attached to it, ये सारी चीजें कही गई हैं। ठीक है, तो इसमें इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज में ये भी कहा गया है कि जो डिफरेंट सेक्सेस हैं उनको different male female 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 जो भी है, to bring up the children in the most natural way possible. Children के लिए, बच्चों के लिए तो मोस्ट नेचुरल वे ये होता है, एक होते मम्मी एक होता है पापा, राइट? पापा पापा मम्मी मम्मी नहीं हो सकता ना, वो मोस्ट नेचुरल नहीं है। तो इसलिए ये रिलीजियस एलिमेंट्स हमारे सोसाइटी के सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल कर रहे हैं कि इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज की जो सैंक्टिटी है उसे प्रिजर्व करने दिया जाए। Now sixty eight hundred crore rupees खर्च किए गए, और ये इमेज देखो हिंदू न्यूज़पेपर ने कैसे ली है कि एक महिला है वो जल चढ़ा रही हैं या यमुना नदी को प्रणाम कर रही हैं, because हमारी कंट्री में रिवर्स को पूजा जाता है ना, तो अच्छी चीज़ है। लेकिन ये रिवर यमुना जो है sixty eight hundred crore rupees इस पर खर्च करे गए और दिल्ली सरकार की पर्टिकुलरली केजरीवाल सर की इसमें इंसल्ट करी जा रही है कि भाई आपने बोला था you will take a dip. तो दिल्ली पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी ने ये कहा है कि पोल्यूशन लोड दिल्ली में एंटर होने के बाद यमुना का बढ़ जाता है, ठीक है। तो पहले दिल्ली के बाहर कम हो जाता है, दिल्ली से पहले कम हो जाता है, लेकिन दिल्ली में नजफगढ़ ड्रेन और ये सारे जो स्ट्रेचेज हैं यमुना के, ये वर्स्ट हैं इन टर्म्स ऑफ पोल्यूशन। क्यों? हमें रीजंस जानने होंगे। देखो, एक तो वेस्ट डिस्कार्ड किया जाता है दिल्ली में। दिल्ली पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी का कहना है कि भाई एक तो six seventy five M G D capacity है, M G D waste generate होता है दिल्ली में, बट जिसका five one three M G D he treat किया जाता है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स में, बाकी को ऐसे ही यमुना नदी में बहा दिया जाता है। The untreated waste aside, even treated waste is fed into the Yamuna. Treated यानी कि जब पानी को स्वच्छ कर दिया गया ट्रीट करके, उसके बाद उस वेस्ट को यमुना में बहा दिया। Industrial units and growing number of vehicles, ये मिलियन गैलन्स पर डे इतना वेस्ट पानी का जनरेट होता है। आपको एक गैलन पानी का बता दूं कितना होता है, वन गैलन ऑफ वाटर। जब आप अपने घर के पास में पानी की टंकी देखते हो ना बड़े वाली, वो वन गैलन होती है। अब यहाँ पे देखो six seventy five million gallons है पर डे। वो पानी का टैंक सिर्फ एक गैलन होता है, डेढ़ गैलन ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक। अब यहाँ पे इतना ज़्यादा पोल्यूशन जनरेट हो रहा है। वेस्ट ट्रीटमेंट, हमारी कंट्री में फंडामेंटल प्रॉब्लम नोट करना, हमारी कंट्री में प्रॉब्लम ये है कि हम अर्बनाइज पहले हो रहे हैं, लेकिन urbanization, the pace of urbanization is not commensurate with the pace of waste treatment. हम समझ में आया? तो वेस्ट ट्रीटमेंट कैपेसिटी को पहले एनहांस करना होगा, ठीक है, उसके बाद आप ये सब कर सकते हो। हमारे स्वच्छ भारत मिशन में आपने टॉयलेट्स बना दिए, लेकिन फीकल वेस्ट जो है, ह्यूमन एक्सक्रीटा, उसको ट्रीट नहीं किया जा रहा, ठीक, उसको ट्रीट नहीं किया जा रहा तो कहाँ बहाओगे? बोले कि गंदा नाला होता है हर सिटी में, अब वो गंदे नाले का कहाँ जाएगा माल? नदी में बहा दिया जा रहा है, ठीक। नदी में इतना पानी आता है कि उसको ले जाएगा। लेकिन दिल्ली में पर स्क्वायर किलोमीटर पॉपुलेशन डेंसिटी इतनी है due to high rise buildings कि लोग बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए दिल्ली छोटा होने के कंपैरिजन में लोग ज़्यादा होने की वजह से ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं। अब इसके लिए सरकार ने सॉल्यूशंस क्या किए हैं गाइज? अमृत मिशन, ठीक, अमृत मिशन है और ये सब है। तो इससे पहले Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission, Atal Mission for Rejuvenation of Urban Town. Solution भी आपको लिखने होंगे। Now N G T ने, अब यहाँ पे देखो जुडिशियल ट्राइब्यूनल है, सरकार ने कुछ नहीं किया तो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने दो हज़ार पंद्रह में एक प्रोग्राम लॉन्च कर दिया। क्या? मैली से निर्मल यमुना रिवाइटलाइजेशन प्लान दो हज़ार सत्रह, जिसके तहत ये दो हज़ार सत्रह में कंप्लीट होना चाहिए था, but the objective but as this objective of cleaning Yamuna was not achieved, N G T ने एक मॉनिटरिंग कमेटी बनाई टू इम्प्लीमेंट the judgement. अब ये क्या है? Particular peculiar example of judicialization of governance, सरकार का न्यायिकीकरण। समझना ये मेरा कॉइन्ड टर्म है या जैसे भी है, ये इंक्रीजिंग टेंडेंसी देखी जाती है ना जब, तो क्या होता है, अच्छा पर्स पर्स चोरी हो गया, पुलिस के पास नहीं जाएंगे, सीधा जुडिशरी के पास जाएंगे, ठीक। For the fall of even a single feather, citizenry is losing faith in the government elected by itself. समाज ने, सिटीजन्स ने जो गवर्नमेंट इलेक्ट करी है उस पर विश्वास ना होके जुडिशरी पे ज़्यादा विश्वास होने लगता है, और फिर जुडिशरी ये बीड़ा उठा लेती है। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने ये किया। सिर्फ दो परसेंट यमुना का, चौदह सौ किलोमीटर लंबी हमारी यमुना नदी का दो परसेंट ही दिल्ली से होके गुजरता है, वजीराबाद और ओखला के बीच में, लेकिन छिहत्तर परसेंट पॉल्यूशन लोड इसी दो परसेंट ऑफ किलोमीटर्स में ही यमुना में एंटर होता है, राइट। अट्ठाईस किलोमीटर सिंपल, समझ रहे हो, अट्ठाईस किलोमीटर में छिहत्तर percent waste. Now, according to the report by Central Pollution Control Board, the number of polluted stretches in India's rivers has fallen from three fifty-one in two thousand eighteen to three hundred eleven in two thousand twenty-two, though the number of most polluted stretches is practically unchanged. जो most polluted river stretches हैं वो unchanged हैं। जो छोटी मोटी नदियां थी जिनमें pollution हो रहा था उनको क्लींस करके एक अचीवमेंट दिखाई जा रही है कि चालीस नदियां इन्होंने साफ कर दी, या उनका पानी जो है डिप लगाने लायक है, पानी में डुबकी लगाने लायक हो गया, राइट। तो इसमें क्या किया गया, रिवर्स को प्रायोरिटी वन और प्रायोरिटी टू कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया था, सो that उस पर काम किया जा सके सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा। अब ये पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए, what steps have been taken by the government, specifically Central Pollution Control Board. तो ये स्टेप्स लिए गए हैं, this is what we have already studied. Point source pollution, pollution entering river through pipes, channels etcetera, इसको क्या बोलते हैं? Point source. Point source क्या है? मान लो कि ये रिवर है, इस रिवर में आप देखते हो ना ये पाइप, ड्रेनेज पाइप खुला होता है, उसमें पूरा वेस्ट जा रहा होता है, राइट। मुखर्जी नगर में I have stayed for some time during the course of my preparation. आसपास के जो फ्लैट्स बने हुए हैं उनका वेस्ट सिक्रीट होके ये यहाँ पे ड्रेन आउट किया जाता है, ठीक है। इंडस्ट्रियल पोल्यूशन के पाइप्स, इनको पॉइंट सोर्स पोल्यूशन बोला जाता है। नॉन पॉइंट होता है कि चलो किसी ने इधर से कचरा डाल दिया, किसी ने इधर से, किसी ने इधर से, कहीं से भी ओपन वे में। Pollution entering the waterways is accumulative. Done.
Faulty planning, lack of utilization of funds, delay in projects, lack of proper maintenance, urbanization, मैंने जैसे बताया हैपहैज़र्ड अर्बनाइजेशन हो रहा है। यहीं कॉलोनी को राइट दे दिया कॉलोनी काटने का, किसी ने कहीं ज़मीन लेके कॉलोनी काट दी। नोएडा में जैसे टावर्स बनाए गए, ट्विन टावर्स, प्लानिंग ही नहीं थी, ठीक है। हमारी कंट्री में क्या होता है, बिल्डिंग बन जाती है, उसके बाद बोलते हैं मिलॉर्ड अब तो बन गया। अब जुडिशरी बोलती है कि चलो बिल्डिंग बन गई है, दो सौ परसेंट पेनाल्टी दे दो, ठीक है, जहां दस परसेंट देनी थी दो सौ परसेंट लगा दो। वो बोलते हैं ठीक है दे देंगे, क्योंकि उनको पता है कि चालीस माले की बिल्डिंग अलाउड नहीं थी, दस माले की बिल्डिंग अलाउड थी, चालीस माले बना दी, दो सौ परसेंट ड्यूटी दे देंगे तो कौन सा ज़्यादा चली जाएगी। इसलिए बिल्डर्स के ऊपर रेरा, यहाँ पे रियल एक्सटे ये जो रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी है, ये भी रेयरली ही काम करती है, मतलब समझ रहे हो, इनका नाम रेयर होना चाहिए था। So they swing into action only rarely. जब बिल्डिंग बन गई, सब कुछ हो गया, बोलते हैं अच्छा ओ रावण खड़ा हो गया, पता ही नहीं लगा, राइट। सो ये सारी चीज़ें हो रही हैं। नाउ अब यहाँ पे कुछ टर्म थी जिसको मैंने एनालाइज किया था, एक मिनट रुक जाओ। यस, बी ओ डी, ठीक, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। यहाँ पे बायोलॉजिकल ऑक्सीजन या बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होती है, मान लो कि ये वाटर का वास है या कुछ भी, आपने कुछ एक टब भर के रखा है पानी का, इस पानी में अगर माइक्रोब्स ज़्यादा होंगे, ये मान लो माइक्रोब्स हैं, ठीक, अगर माइक्रोब्स ज़्यादा होंगे तो इसकी ऑक्सीजन की डिमांड जो पानी की होती है ना इनहेरेंट, वो इंक्रीज हो जाएगी। ज़्यादा ऑक्सीजन की डिमांड यदि किसी पानी में होती है तो इसका मतलब ये है कि उस पानी में वेस्ट ज़्यादा है, जिस वेस्ट के ऊपर माइक्रोब्स फीड करने लगते हैं। अब जब ये माइक्रोब्स ज़्यादा हो गए, इसका मतलब वेस्ट उसमें ज़्यादा है। तो ये एक रूल ऑफ थंब लगाया जाता है ये पता लगाने के लिए कि पानी में वेस्ट कितना है। समझ में आया? अगर बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड किसी पानी, वाटर बॉडी की, रिवर की, पॉन्ड की ज़्यादा है, यानी कि उसके अंदर एक्वेटिक लाइफ पनप रही है। अब एक्वेटिक लाइफ किस पे पनपेगी, किस पे पैदा होगी? पोल्यूशन पे। वेस्ट उनके पास खाने को मटेरियल है तो माइक्रोब्स पैदा हो जाएंगे, एक्वेटिक एनिमल्स, माइक्रोब्स, ठीक है। Aerobic bacteria, anaerobic bacteria. Aerobic bacteria से हमें ये पता लग जाता है कि पानी में पोल्यूशन है, ठीक। तो ये टर्म्स एनवायरनमेंट के लिए यहीं से ही आएंगी, इसको थोड़ा सा ध्यान रखते हुए चलेंगे, ठीक है। Now Godavari, Mahanadi, ये जो डेटा है ये फॉर्डर मटेरियल का आपका काम करेगा कि जब आप river pollution G S mains paper three में कोई क्वेश्चन का आंसर लिख रहे हो तो this data will help you in substantiating your view point. और रीजंस पता होने जरूरी हैं। हाई पोल्यूशन लेवल्स, देखो ऐसा नहीं है कि इस पे काम नहीं किया जा सकता। अमेजन नदी कहाँ पे है पता होगा, ठीक, वर्ल्ड की मोस्ट पॉल्यूटेड रिवर माना जाता था उसे, लेकिन उसको अब इतने अच्छे से क्लीन किया गया है कि उसमें केजरीवाल और मोदी जी दोनों जाके डुबकी लगा सकते हैं, मतलब समझ रहे हो। नमामि गंगे प्रोग्राम का भी कुछ ऐसा ही नाम था, मतलब समझ ऐसा ही काम हो गया था, उस पर eighty nine hundred crore rupees खर्च करे गए थे।
दो हज़ार सत्रह अठारह का ये न्यूज़ आर्टिकल था जिसपे मैंने काफ़ी होलिस्टिक इसी तरह से एनालाइज करा था। एक क्वेश्चन उस उस पर्टिकुलर न्यूज़ आर्टिकल के एनालिसिस से डायरेक्टली पूछा गया। सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और एन जी टी की पावर्स क्या हैं, चाहो तो चेक कर लेना, मैं अपनी पी पी टी शेयर कर दूंगा तुम्हें कि हमने कैसे उसको एनालाइज करा था। तो नमामि गंगे प्रोग्राम भी एक फेलियर ही है। ये तो अभी केजरीवाल को थोड़ा नहलाना इनको, मतलब समझ रहे हो कि बदनामी करनी है सरकार की जो भी, तो इसलिए अभी यमुना के बारे में ज़्यादा आ रहा है, लेकिन अगर नमामि गंगे प्रोग्राम को भी हम एनालाइज करें तो दिक्कत हो जाती है, ठीक। तो अमेजन का आप एग्जाम्पल साइट कर सकते हो कि भाई Amazon has also, we can take lessons from the international examples like Amazon river. Clear. Now government measures क्या है? Namami Gange programme, now national mission for clean Ganga, national river conservation plan, national water monitoring programme, vision for twenty thirty clean rivers. इसलिए क्या किया गया, डॉल्फिन को हमारी नेशनल फिश डिक्लेयर कर दिया गया कि चलो मछली के बहाने ही अगर डॉल्फिन ज़्यादा है पानी में इसका मतलब पानी साफ है, ठीक। तो ये सारा काम इसलिए किया जाता है। Now indictment against Donald Trump, arrest Trump, क्या किया था भाई ट्रंप ने ऐसा? फाइनेंशियल उसके चार्जेस लगे हैं कि run up before the election इन्होंने पैसे में कुछ धांधली करी थी वोट्स की रिगिंग के लिए। इसके ऊपर रशिया के ऊपर भी इल्ज़ाम लगाए गए थे, ठीक है। पॉन स्टार पेमेंट, सरेंडर में कम इन डेज, ठीक है, focus on porn star payments. तो समझ रहे हो, थोड़ा सा कलरफुल इंसान थे ये, ठीक। इनके जो इलेक्शन से पहले भी रिमार्क्स आए थे, I was riding a women और वो सब, वो सारी चीज़ों की वजह से। Although the indictment is sealed for now, several media reports. अब देखो जब राष्ट्रपति की इंडिक्टमेंट होती है ना तो उसके ग्राउंड्स नहीं आते न्यूज़ में, समझ रहे हो, इतनी जल्दी, क्योंकि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया मान लो, प्रेसिडेंट ऑफ यू एस India कोई भी हैं, इतनी जल्दी वो ग्राउंड्स वगैरह रिलीज नहीं करे जाते। लेकिन उनके मीडिया में ये सारी चीज़ें चल रही हैं कि भाई क्यों इनको ये किया जा रहा है, ठीक है। मैनहट्टन की ग्रैंड जूरी सर्विसेज ने, जूरी ने इनको ये किया है कि भाई इन्होंने कुछ गलत काम किए थे उस टाइम पे, उसके लिए इनको इंडिक्ट किया जा रहा है, ठीक है। सेक्स स्कैंडल हुआ था दो हज़ार सोलह में, final days of two thousand sixteen campaign से पहले सेक्स स्कैंडल को दबाने के लिए काम किया था इन्होंने, राइट। Now witnesses को कॉल किया जाता है। अब यहाँ पे पिक्चर सेज it all, ये फ्लो चार्ट से समझना। ग्रैंड जूरी इन्वेस्टिगेशन क्या करते हैं, इंडिक्ट कर दिया, येस, फिर इनको बोला जाएगा सरेंडर करो, सरेंडर करा तो उसके बाद डिफेंड करेंगे ये अपने आप को, फिंगरप्रिंट्स, फोटोज और ये सब लेके। इंडिक्टमेंट प्रोसेस उनका कुछ ऐसा रहता है, ज़्यादा हमारे लिए जानने की जरूरत नहीं है। देखो राष्ट्रपति, सॉरी वहाँ के जो किंग हैं भूटान के, वो बॉर्डर टॉक्स के लिए भूटान चाइना के बीच में बॉर्डर टॉक्स होने जा रही हैं, और निगमे वामग्याल, जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक, ये हमारी दिल्ली में आ रहे हैं प्रधानमंत्री से मीटिंग के लिए। इनसे हमारी दिक्कत क्या है, थोड़ा ब्रीफ में समझना, ठीक है। नाइनटीन फोर्टी नाइन से हमारे रिलेशन स्टार्ट हुए जिसमें भूटान इंडिया फ्रेंडशिप ट्रीटी में भूटान को ये कहा गया कि भूटान किसी भी कंट्री के साथ जब कोई ताल्लुकात बिठाएगा, फ्रेंडशिप या फॉरेन डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टैब्लिश करेगा, तो भूटान को इंडिया की परमिशन लेनी पड़ेगी। ऐसा क्यों किया गया था? ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि ब्रिटिशर्स ने ये जो छोटी छोटी स्टेट्स बनाई थी ना, भूटान एटसेट्रा, इसलिए बनाई थी as a buffer state. Nepal Nepal के साथ में भी हमारी जो ट्रीटी थी वो भी कुछ इस तरह थी, लेकिन भूटान में जब सरकार आ गई उन्होंने बोला कि हमें ये एक्सेप्टेबल नहीं है कि ये जो ट्रीटी है ये भूटान को इंडिया के ऊपर डिपेंडेंट करती है। भूटान को अगर चाइना के साथ में रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करना है तो पहले इंडिया की परमिशन लेनी होगी। ये तो गलत है ना, मतलब एक सॉवरेन इंडिपेंडेंट कंट्री भूटान ऐसा कैसे कर सकती है, राइट। तो इसलिए क्या किया गया कि भाई भूटान ने कहा कि इस ट्रीटी को रिवाइज करो। दो हज़ार छह में हमने ट्रीटी को न्यूट्रल कर दिया, यानी कि Bhutan was made free, treaty was made neutral, balanced in the sense that now Bhutan can establish relations with any foreign country without seeking India's stamp of approval. ठीक है, इंडिया की स्टैंप ऑफ अप्रूवल लगवाने की अब जरूरत नहीं पड़ेगी। स्टैंप के ऊपर ये नहीं होगा कि इंडिया ने मना कर दिया तो आप रिलेशन एस्टैब्लिश नहीं कर सकते। उसके ठीक कुछ साल बाद अब भूटान ने क्या किया, भूटान और चाइना ने बॉर्डर टॉक्स खुद से करना शुरू कर दिया। तीसरा एंगल अब आता है, क्या है तीसरा एंगल? देखो, भूटान के नॉर्थ में हमारा क्या इंटरेस्ट है, यहाँ पे मैप के जरिए समझना। ये रहा डोकलाम प्लेटू, भूटान है ऑरेंज कंट्री, ठीक, चाइना का ये एरिया, ये ट्राई जंक्शन है, ठीक। इस ट्राई जंक्शन से इंडिया का सिलीगुड़ी कॉरिडोर, जो इंडिया का, ये नेपाल हो गया, ठीक, ये हो गया बांग्लादेश। इंडिया को चिकन्स नेक इसको बोला जाता है, छियासठ स्क्वायर किलोमीटर चौड़ा, बस इतना सा ही। ये इंडिया को इंडिया की नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के साथ में जोड़ता है सिलीगुड़ी कॉरिडोर। अब इस ट्राई जंक्शन से जहां पे चाइना ने दो हज़ार सत्रह में अठहत्तर डेज के लिए कब्जा कर लिया था, इंडिया ने बोला कि भूटान की सरजमी है, लेकिन क्योंकि भूटान के हमारे साथ में ट्रीटी है, हम ऐसा नहीं होने देंगे। भूटान की इंडिया की जो दो हज़ार छह की रिवाइज्ड ट्रीटी है, फ्रेंडशिप ट्रीटी, उसमें भी ये लिखा है कि अगर भूटान के ऊपर कोई अटैक होगा, इंडिया भूटान को डिफेंड करेगा, ठीक। अब अटैक हुआ या सॉवरेंटी पे कब्जा हुआ भूटान की, डोकलाम या डोकाला प्लेटू इसको बोलता है भूटान, हम डोकलाम बोलते हैं, ठीक। अब इंडिया के लिए मैटर ऑफ कंसर्न है क्योंकि यहां से आप देखो तो सिलीगुड़ी कॉरिडोर ये रहा, ठीक, तो पूर्णिया जिला वेस्ट बंगाल का ये सब देख रहे हो ना। अब यहाँ पे अगर कोई कब्जा कर लेगा तो पॉइंट ब्लैंक पे, यानी कि तोप के सीधे निशाने पे हमारी आर्म्स एंड एम्यूनिशंस की सप्लाईज अगर सिक्किम में कहीं पे जानी है तो इस रास्ते से जाती हैं।
अब इतने छोटे रास्ते के पहाड़ी पे कोई ऊपर टॉप पे कब्जा कर लेगा और वहां से कोई बंदूक से या तोप से फायर करेगा तो सीधा सीधा इंडिया कट ऑफ हो जाएगा अपने ही नॉर्थ ईस्टर्न एरिया से। तो इन अ वे इंडिया भूटान को बचाने गया था स्टेटेडली, मतलब एक्सप्लिसिटली तो India was defending Bhutan's interest, but in a way India's own concern was included. अब आपको समझ में आया होगा कि क्यों दो हज़ार छह में जो ट्रीटी हमने रिवाइज करी गई, क्यों नाइनटीन फोर्टी नाइन में उस ट्रीटी में भूटान को चाइना या किसी भी फॉरेन कंट्री के साथ रिलेशन एस्टैब्लिश करने से पहले इंडिया की अप्रूवल लेनी ज़रूरी थी। अब भूटान और चाइना मिल के अपनी बाउंड्री डिस्प्यूट रिजॉल्व करने जा रहे हैं, जिसके तहत चाइना ने जो यहाँ पे कब्जा कर रखा है, क्लेम्ड बाय चाइना, यहाँ पे देख रहे हो, चाइना कह रहा है कि इसको लेजिटिमाइज कर दो। अब भूटान कह रहा है कि चलो कर देते हैं, तुमसे लड़ने की हमारी हिम्मत है नहीं, और इंडिया का वैसे ही तुमने कब्जा वब्जा कर लिया। इसीलिए आप देखोगे कि चाइना ने क्या किया, हमारे यहाँ पैंगोंग सो लेक पे जो कब्जा वगैरह हो रहा था वो हम वो कब्जा हमारे लिए नहीं था, हमें लेसन देने के लिए तो था ही, लेकिन वो भूटान और नेपाल को भी लेसन देने के लिए था कि खबरदार अगर तुम ये सोच रहे हो कि इंडिया की इंटरफेरेंस से अगर तुम अपने कब्जे हुए इलाकों पे छुड़ा लोगे तो तुम गलतफहमी में हो। अब भूटान और चाइना की डायरेक्ट टॉक्स हो रही हैं और बीच में इंडिया को एक पार्टी बनाया जाएगा बस। इंडिया ये कह रहा है कि भाई चाइना को बीच में कहाँ से ले आए, तुम और हम डील करेंगे, उसके बाद तुम चाइना के साथ बात करना। समझ में आया? तो ये चीज़ है, ठीक। तो इस तरह से अब ये कहा जा रहा है कि ये ना स्वैप करेंगे, यानी कि जो बांग्लादेश, जो भूटान की जो ज़मीन है जो चाइना को चाहिए स्ट्रैटेजिकली, जो चाइना के लिए इंपॉर्टेंट है, वो चाइना ले लेगा भूटान से, और भूटान को कहीं इधर पीछे चाइना के जो अंडर डेवलप्ड एरियाज वगैरह हैं वो दे दिए जाएंगे। इसमें इंडिया का कंसर्न कहीं ना कहीं साइडलाइन हो रहा है। Got it? तो इसीलिए इंडिया ने दो हज़ार सत्रह में भूटान को डिफेंड किया था। Donglong is a tri junction area near the Chumbi valley, जो हमने देख लिया, ठीक। इसको इरेज कर देते so that you can have a better view. तो ये हमारे लिए दिक्कत है, इसीलिए आप देखोगे अब सवाल ये आता है कि दो हज़ार सत्रह में जब चाइना ने कब्जा कर ही लिया था, अपनी आर्मी को लगा दिया था, सब कुछ कर दिया था, तो चाइना ने बैकआउट क्यों किया? रीज़न है उसके पीछे। रीज़न ये है कि चाइना का जो बैक एंड इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, जो ये रोड स्ट्रेच है, वो पूरी नहीं हुई थी उस टाइम। अब China is in a better position to, दो हज़ार तेईस हो गया, छः साल हो गए, लगभग पाँच साल कंप्लीट हो गए। अब चाइना ने अपना बैक एंड इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफ़ी हद तक कंप्लीट कर लिया है। यहाँ से रोपवेज बना लिए हैं। रोपवेज मतलब सैनिक जो हैं, जैसे जिप लाइनिंग होती है ना, वैसे सैनिक जो है लटक लटक के ही सही यहाँ पे आर्म्स एंड एम्यूनिशन सप्लाईज, अगर चाइना और इंडिया में एक ब्रीफ वॉर होता है यहाँ पे, तो आर्म्स एंड एम्यूनिशन की सप्लाई चाइना इंश्योर कर पाएगा। जबकि इंडिया के यहाँ पे बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन जैसी एजेंसीज हैं, उन्होंने इतना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रेंथन नहीं किया है, क्योंकि पहाड़ी इलाका है और नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में अभी जैसे बी जे पी चुनाव जीत रही है, ये सब कर रही है, ठीक है, वो तो जीत रही है, लेकिन कहीं दिक्कत कुछ और ना हो जाए। इसलिए इंडिया क्या कर रहा है, how are we preparing ourselves? हमने बांग्लादेश के साथ में to maintain the supplies between mainland India, ये हो गया हमारा मेनलैंड इंडिया, ठीक है। मान लो कल को चाइना के साथ में कोई वॉर इवेंचुअलिटी होती है और सिलीगुड़ी कॉरिडोर पूरी तरह से अगर कट ऑफ हो गया, चाइना ने अपने कब्जे में ले लिया, मान लेते हैं जस्ट फॉर our preparedness है ना, डिफेंस प्रिपेयर्डनेस, तो इसलिए बांग्लादेश के जरिए इंडिया अपना रिलेशनशिप, बांग्लादेश के साथ में इंडिया का अच्छा रिलेशनशिप है नंबर वन, इंफ्रास्ट्रक्चर को दुरुस्त कर रहा है। समझ में आया? छोटी सी सिलीगुड़ी कॉरिडोर को हम कितना बचा लेंगे, कल को भूटान पे कब्जा कर लिया, फिर यहाँ से नेपाल को कर लिया, ये रहा काठमांडू और ये रहा नेपाल, है ना। इसलिए हम इस इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करेंगे, उस पर पैसा लगेगा, फिर पहाड़ों को काटना, इकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस, ये सारी चीज़ें होंगी। क्लियर? तो इसलिए ये किया जा रहा है। Unique position of Chumbi valley which is close to the slender, slender मतलब बहुत ही पतली Siliguri corridor and a dangerous choke point, जहां से इंडिया की सप्लाईज को कट ऑफ किया जा सकता है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया की तरफ। Done. It was also decided to maintain status quo on the boundary. हालांकि both the countries have written agreements, Bhutan और चाइना के बीच में नाइनटीन एटी एट और नाइनटीन नाइंटी एट का ये अग्रीमेंट है जो ये कहता है ट्रैंक्विलिटी यानी कि शांति व्यवस्था बॉर्डर पे बनाई जा के रखी बनाई रखी जाएगी। भूटान ने बीजिंग को, चाइना को ये कहा है स्टेटस को बना के रखो, जो आप ये डोकोला और ये सब पे कब्जा और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हो ये मत करो। चाइना कंस्ट्रक्ट कर रहा था एक motorable road from Dokla towards Bhutan, तो इंडिया को भी अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना होगा। इसलिए आप देख रहे हो कि हमारे जो बहुत ही केपेबल डिफेंस मिनिस्टर हैं, जिनके बारे में मैंने क्लासेस में भी बताया था, है ना, राजनाथ सिंह, वो आए दिन उनको बॉर्डर पे भेज दिया जाता है, राइट, कि भाई जाओ देखो कोई प्रोजेक्ट है तो उद्घाटन करने तो मोदी जी आएंगे, लेकिन तुम उसकी प्रोग्रेस जाओ चेक करो, इंटरनल पॉलिटिक्स में ध्यान नहीं देने का, राइट। तो ये सारी चीज़ें, हम थोड़ा स्लो हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में। अब आते हैं Indian Council for Cultural Relations to build ambassador programme. हमारे भारत में छोटी कंट्रीज़ जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, श्रीलंका, भूटान, इनसे काफ़ी सारे लोग, इवन अफ्रीका, काफ़ी सारे लोग पढ़ने आते हैं, ठीक। जैसे हमारे लिए यू एस ए है, वैसे उनके लिए इंडिया यू एस ए है एजुकेशन के मामले में, इंडियन डिग्रीज। नेपाल की बात करें तो नेपाल के तो सारे प्रधानमंत्री जे एन यू में पढ़ के गए हैं, राइट। अब ऐसा कहा जा रहा है जो यंग मेंबर्स इंडिया में आ रहे हैं, यंग स्टूडेंट्स हैं, उनको गुडविल एम्बेसडर बनाया जाएगा, इंडिया में उनको घुमाया जाएगा, ठीक है, उनको लाल किला दिखाया जाएगा, उनको ताजमहल और ये सब दिखाया जाएगा, ताकि जब वो अपनी कंट्री में वापस जाएं तो इंडिया की बड़ाई करें, इंडिया के बारे में they would be speaking pompously about India, they would be speaking in good words कि हम इंडिया पता है इतना अच्छा है ये सब। लेकिन अगर देखें हम पुष्पा दहाल प्रचंडा और ये जो नेपाल के राष्ट्रपति हैं, शेख हसीना भी इंडिया में पढ़ के गई हैं, वो तो चलो अच्छी चीज़ है ना कि चलो। इसके साथ साथ म्यांमार की जो अभी लीडर हैं ऑंग सैन सू की, ठीक है, उनको प्रो इंडिया माना जाता था या जो भी, लेकिन जो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री बन के बनने के बाद कोई नहीं पहचानता, ठीक है। अब जैसे मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँ, मैं ये कहूँ कि तुम मेरे गुडविल एम्बेसडर्स हो, ये सब तुम देख रहे हो एस एस सी, ये क्या चल रहा है, वो एस एस सी वाले लड़ते रहते हैं ना आजकल, पाँच लाख में टॉपर खरीद लिया, पंद्रह लाख में खरीद लिया, कोई थार दे रहा है, <laughs> समझ रहे हो। तो क्या, और टीचर भी लड़ पड़े वो पूड़ी वाला के, समझ रहे हो तुम। मज़ा आता है ये चीज़ें देख के ना। तुम लोगों को क्या करना है, पढ़ते रहना है, वो चीज़ें नहीं देखनी। वो कभी कभी गलती से ऐसे ही कुछ देखते हुए ना कि कुछ पढ़ाने के लिए तुम्हें देख रहे हैं, वहाँ पे देखते हैं अच्छा ये वाले टीचर लड़ पड़े, अच्छा अब एस एस सी के टॉपर को पंद्रह लाख दिए जाएंगे, ठीक। यू पी एस सी में अभी फिर भी चीज़ें ठीक हैं कि कुछ अच्छे टीचर हैं, समझ रहे हो, जो इस मर्यादा को बनाए रख रहे हैं, जो भी जैसे मृणाल सर हैं, अच्छे हैं ना, उन्होंने बोला बिकाऊ टॉपर्स हैं, तो टॉपर्स बेचारे बेचारे ना डर डर के आजकल थोड़ा रहते हैं, समझ रहे हो यू पी एस सी में, क्योंकि एक छवि बना के रखना ज़रूरी है। भाई आप आई ए एस के टॉपर हो, अभी तो टीचर बिकने लग गए, समझ रहे हो, कि किसी ने बोल रहे हैं कि लड्डू ट्वेंटी फोर सेवन ने पैसे दिए, वो सब जो भी चल रहा है। खैर, इसीलिए एक दुखद हृदय के साथ में मजाक एक तरफ होता क्या है ना गाइज, एजुकेशन में कम से कम एजुकेशन में सरकार की ना प्रीडोमिनेंट प्रेजेंस होनी चाहिए, वरना क्या होगा, कोई तुम्हें पचहत्तर सौ में पढ़ा रहा है लेकिन पढ़ा कुछ नहीं रहा, उनके टीचर ही भाग गए, दूसरे वाले ने खरीद लिए, राइट। फोर्टी लाख टीचर्स की कमी है हमारी कंट्री में, ठीक। हंसी और आंसू दोनों आ जाते हैं जब हम ये सोचते हैं। जिस यू पी एस सी की तैयारी करी थी ना, उसके लिए बिक, बिकने के ऑफर्स आते रहते हैं, ठीक है, कभी कोई मेल भेजता है, कभी कोई एग्रीमेंट भेजता है, और ट्रस्ट मी स्टार्टअप चलाने में बहुत दिक्कतें आती हैं ऐसे टाइम पे जब ये सारा जंगल बना के रखा हुआ है। लेकिन फिर भी इस यू पी एस सी की तैयारी की तरफ एक कमिटमेंट है कि नहीं, अपने बच्चों को कम पढ़ाएंगे, लेकिन जब साला क्लास में जाएंगे तो डंके की चोट पे वो पढ़ा के आएंगे जो किताबों में नहीं दे रखा और एग्जाम में आता है, राइट। आजकल क्या हो गया है कि इन स्टार्टअप्स की वजह से, एडटेक स्टार्टअप्स की वजह से एस्पिरेंट कम हो गए हैं, टीचर ज़्यादा हो गए हैं, समझ रहे हो। तो बिकना हमारे लिए भी एनी डे गुड ऑप्शन हो जाता है कि हाँ भाई आज ऑफर आया, चलो इतने लाख रुपए महीना मिल जाएंगे। लेकिन वहाँ पे दिक्कत फिर ये है ना कि जब रात में आदमी सोने जाता है तो अपने आप से ये पूछता है, क्या मैंने उन बच्चों के साथ न्याय किया जिनके साथ भाई जिस तैयारी एग्ज़ाम की हम कर रहे थे, ठीक, तो उस तैयारी के साथ न्याय किया कि नहीं, वहाँ पे चीज़ आ जाती है। खैर, coming back to the topic, जब ये प्रधानमंत्री बनने के बाद हमारे को भूल जाते हैं, जे एन यू से जैसे काफ़ी टीचर्स पढ़ के गए, तो क्या गारंटी है जिनको हम ये गुडविल एम्बेसडर्स बना रहे हैं, चाहे वो अफ्रीका के हैं, चाहे वो ये नेपाल के हैं, म्यांमार के हैं, सब भूल जाएंगे, ठीक। मतलब समझ रहे हो ना कि अपने यहाँ पे तो लीडर ही भूल जाता है कि भाई चुनाव से पहले बोला पंद्रह लाख अकाउंट में आएंगे, उसके बाद बोला कब, कौन, कहाँ, कैसे। तो फिर भी एक अच्छा एंडेवर है Indian Council for Cultural Relations का कि इनको सैर सपाटा कराया जाएगा, ठीक, हमें ही करा लो, इंडियन स्टूडेंट्स को ही करा लो, बाहर वालों को घुमाया जाएगा, ठीक। मतलब हमारी कंट्री में आर्टिस्टिक क्रिएटिव फुटप्रिंट ग्लोबली ताकि इंडिया के पढ़े हुए बच्चे जब बाहर जाएं तो एग्जिट एंगेजमेंट इवनिंग्स इनके साथ अरेंज करी जा रही हैं कि इनको पूरा वो बस वस बुक करवा के घुमाया जाएगा, ठीक। N I T, state agricultural universities, soft diplomacy एक टर्म आता है, इसको आप नोट कर लें, सॉफ्ट डिप्लोमेसी, ठीक। It is meant to spread the Indian story when students go back to their home countries. The engagements will include visits to places of national importance. India का हमारी लोकसभा राज्यसभा कैसे काम करती है वो सारा कुछ क्लियर। Now <clears throat> khadi commission, अब हमारे जो खादी स्टोर्स हैं इनको वहाँ घुमाया जाएगा। डिपार्टमेंट ऑफ आयुष कैसे काम करता है, ट्राइफेड, ट्राइबल, ये एजेंसी के बारे में आपको Prelims के लिए थोड़ा और खुद से रिसर्च करनी होगी, वरना साल का टाइम है हमारे पास, तो जिस दिन ट्राइफेड के बारे में कोई न्यूज़ आएगी I will be doing a thorough analysis. TRIFED एक इंपॉर्टेंट बॉडी है जो ट्राइबल लोग हमारे चीज़ें बनाते हैं ना, हैंडीक्राफ्ट्स, और वो काफ़ी अच्छी होती हैं वो टोकरियाँ जूट की और वो सब है ना, तो उनको मार्केट नहीं कर पाते वो लोग, उनको मार्केटिंग करवाने के लिए जैसे एडटेक वाले आजकल करते हैं, ठीक, वो करवाने के लिए ट्राइफेड बनाया गया था, ठीक। Produce and you know the to to promote the produce and products of tribes. Latest all India survey on higher education के अकॉर्डिंग, ये जो मिनिस्ट्री का, कौन सी मिनिस्ट्री का सर्वे होता है Prelims के लिए, ministry of education, number of foreign students enrolled in Indian higher education institutions was forty eight thousand, बस इतना ही था, राइट। तो इंडियन एल्यूमिनाई पोर्टल पे आई सी सी आर ने डिटेल्स अपलोड करी हैं, जिसमें कि ये कहा गया प्लेटफॉर्म है ये कनेक्ट करने का foreign students around the world who have studied in India. The portal is envisaged to be a single platform for all foreign scholars to register, interact and maintain their Indian links. तो आई सी सी आर क्या है? ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आती है, involved in India's external cultural relations, cultural diplomacy, soft diplomacy. It was founded in nineteen fifty by Maulana Abul Kalam Azad, independent India's first education minister. I C C R has been assigned the responsibility of facilitating the celebrations of International Day of Yoga. ये भी Prelims में कभी कभी पूछ लेते हैं, क्योंकि मोदी जी के अराउंड जो फैक्ट्स हैं वो नेशनली इंपॉर्टेंट हैं, ठीक, देश के हर बच्चे को ये पता होना चाहिए, यूपीएससी एस्पिरेंट्स को। इंटरनेशनल डे ऑफ योगा, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इसको बढ़ चढ़ के नेशनल इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे प्रोपेगेट कर रहे हैं, आई सी सी आर के पास इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसको काफ़ी ये अवार्ड्स भी देती है I C C R, distinguished Indologist award, world Sanskrit award, distinguished alumni award and Gisela Bonn award, ये आई सी सी आर देती है, ये आपको पता होने चाहिए, ठीक। Why was the month of March in Mumbai relatively cooler? ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, कॉन्सेप्ट है ज्योग्राफी का, एल नीनो, ला नीना और अरेबियन सी की वार्मिंग अप बढ़ती चली जा रही है। ये रहा अरेबियन सी, ये रहा हमारा कांडला पोर्ट गुजरात का, रिकॉग्नाइज करना थोड़ा कोस्ट लाइन को। जब ये ओशन ज़्यादा वार्मर हो जाता है, ठीक है, तब क्या होता है कि भाई वेस्ट एशिया ज़्यादा हीटअप हो रहा है, ठीक। वेस्ट एशिया के ज़्यादा हीटअप होने से यहाँ पे हाई प्रेशर बेल्ट बन गया। हाई प्रेशर से विंड जो है लो प्रेशर की ओर जाएगी, लो प्रेशर इंडिया में है, ठीक। तो rapid warming over the West Asia produces low sea level pressure locally around India, which sets up a northward pressure gradient. Northward wind movement होने लग जाएगा। ये रहा वेस्ट एशिया, नॉर्थ नॉर्थ में विंड जा रहा है ना यहाँ पे, तो ये विंड इस तरफ आ रहा है, ठीक है। अभी मैं अच्छे से पिक्चराइज नहीं कर पा रहा हूँ, वेस्ट एशिया थोड़ा और नीचे है यहाँ पे, ठीक। तो ये रहा वैसे तो, लेकिन नॉर्थवर्ड मूवमेंट है, नॉर्थ ईस्टवर्ड कह लो, ठीक है। So this gradient pulls winds northward, disrupting those disrupting those winds that should actually be flowing east, ठीक। तो from the West Asia towards Mumbai, so the winds came to Mumbai from north northwest, bringing cooler and drier air instead of the usual hot usual hot and humid air from the desert. यहाँ पे सिनाई पेनिनसुला है, सिनाई पेनिनसुला से जो विंड जो है हॉट विंड आती है, वो हॉट विंड यहाँ ना आके कूलर विंड आ रही है इस तरफ, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर जब ज़्यादा हो गया तो यहाँ की अरेबियन सी की जो हवा है जो कूल हो गई because of C effect, ठीक है, पानी के ऊपर जो हवा चल रही है वो ठंडी हो जाएगी, वो ठंडी हवा मुंबई में आ रही है। मार्च का महीना रिलेटिवली हॉटर होता है मुंबई में, लेकिन वो कूलर पाया गया, थोड़ा ठंडा पाया गया, right. Study which this writer is a part of, जो स्टडी करी गई है I am D इनके द्वारा, इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, इसमें ये कहा गया West Asia has been warming more rapidly than the other tropical land regions because of Sinai Peninsula, because of the topography of the region, ठीक है। The northern Arabian Sea has also been warming up, ठीक। Combination of this land and ocean warming has enhanced the duration, frequency and intensity of heat waves over India in the pre-monsoon season. Meteorologists का ये भी कहना है कि नॉर्थ अरेबियन सी की वार्मिंग अप की वजह से हैवी रेनफॉल इवेंट्स भी ज़्यादा देखे जा रहे हैं। कहाँ पे? नॉर्थ वेस्ट इंडिया में, मुंबई, गुजरात, महाराष्ट्र में, ठीक। इस वजह से एक और क्वेश्चन बनता है कि ज़्यादातर जो साइक्लोन्स देखे जाते थे ना वो वेस्ट बंगाल साइड पे, यानी कि बे ऑफ बंगाल साइड पे देखे जाते थे, लेकिन अब जो साइक्लोन्स हैं इस प्रेशर चेंज फिनोमिना की वजह से ज़्यादा साइक्लोन्स अरेबियन सी साइड से देखे जा रहे हैं। तो ये दोनों क्वेश्चंस इस बार इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगर ये पूछा जाए कि भाई साइक्लोन्स इस तरफ ज़्यादा क्यों देखे जा रहे हैं, warming up of Arabian Sea की वजह से, ठीक। Warming up of Arabian Sea leads to, यहाँ पे लो प्रेशर है, यूरोप से या कहीं से हवा आ रही है, यहाँ पे अगर हाई प्रेशर है तो साइक्लोन डेवलप हो गया, राइट। तो साइक्लोनिक कंडीशंस डेवलप हुई और वो साइक्लोन चलते चलते फिर इंडिया को, इंडिया की कोस्ट को हिट करता है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें थोड़ा ज्योग्राफी में पढ़ोगे एंटी साइक्लोन क्या होता है, इसमें एंटी साइक्लोन टर्म का भी यूज हुआ है। Unusual this now will this affect monsoon. अब देखना ये होगा कि क्या ये मॉनसून को अफेक्ट करेंगे। ये जो विंड है it created an unusual anti cyclone over the Arabian Sea in March. Anti cyclone क्या होता है? जब हवा नीचे की तरफ आ रही है, ठीक है। साइक्लोन क्या होता है? साइक्लोन के लिए ऊपर आउटलेट चाहिए हवा को, यहाँ से हवा आ रही है सप्लाई और यहाँ से ऊपर जाएगी, ये हो गया साइक्लोन, ठीक। साइक्लोन के लिए नीचे क्या है? हाई प्रेशर, ऊपर लो प्रेशर, ठीक। और एंटी साइक्लोन के लिए ऊपर हाई प्रेशर, नीचे विंड will descend, ठीक। तो एंटी साइक्लोन इस तरह से हवा बाहर को हो जाएगी। Anti cyclone has a clockwise clockwise oceanic circulation in which warm waters converge. Anti cyclone ज्यादातर कहाँ पे होता है? जहां दो गर्म पानी, दो गर्म करंट्स मर्ज होते हैं, कन्वर्ज होते हैं। As a result the sea surface temperature warmed up by over one degree Celsius. A warmer Arabian Sea in the pre monsoon season tends to favour a good monsoon. अगर गर्म नदी होगी तो फिर गुड मानसून वाली सिचुएशन बनने लगती है। कैसे? पानी से वो जो कॉन्डेंसेशन इफेक्ट है वो बढ़ने लग जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री जो है एल नीनो ईयर होने जा रहा है, क्योंकि एक और फिनोमिना, ये रहा इंडिया, ये रहा वेस्ट एशिया, ये रहा साउथ अमेरिका। पेरुवियन करंट जो है उससे जो सी सॉ अरेंजमेंट है एल नीनो ला नीना का, वो भी आप खुद से थोड़ा पढ़ोगे, ठीक। पढ़ लेना आज, इसको रिवाइज कर लेना। ये पैसिफिक ओशन में पेरू के पास में जब ये ओशन करंट, जब वार्म करंट और कोल्ड करंट मिलते हैं, राइट, तो हवा की दिशा बदलती है, एल नीनो इफेक्ट क्रिएट होता है। तो ये सारी चीजें पढ़ लेना एक बार। Now in a first Eravikulam national park में फेरानेरियम बनाया जा रहा है, ठीक है, फर्नेरियम बनाया जा रहा है, सॉरी। तो फर्नेरियम क्या है? फर्न्स जी आप देख रहे हो, ये पिक्चर मैंने इंसर्ट करी है, ठीक है। तो according to officials this is the first time such a fern collection is being set up in the Eravikulam national park in Kerala. National park कब सेटअप हुआ था, फर्न्स क्या होते हैं, तो मैंने बता दिया कि ये इस तरह के पत्ते वगैरह जो एक स्पीशीज को ग्रो किया जाता है, ठीक है। The target is to increase the number of ferns inside the park to one hundred and four. Canopy बहुत अच्छी सुंदर इनकी बन जाएगी वो सब, ठीक है। Highest peak south of Himalayas Anamudi two six nine five metres पे ये पार्क लोकेटेड है। कौन सा park? Eravikulam, Idukki district of Kerala में है। वेस्टर्न घाट्स आप सभी जानते हो कि काफ़ी स्पीशीज के लिए जाने जाते हैं। फ्लोरा एंड फौना के बारे में मैंने कुछ डिटेल्स इसमें इनकॉर्पोरेट करी है। Periyar tiger reserve, then Eravikulam, then Parambikulam wild life sanctuary, then Anamalai tiger reserve, all these things are there. तो it is a half the world's population of the endangered Nilgiri tahr lives here, ठीक।
Please comment it in either pure Hindi और प्योर इंग्लिश। इनकॉग्निटो मोड में जो भी तो पान आवाज वोचू आवे छे, नहीं समझ पा रहा हूँ मैं, ठीक। सो I U C N list में ताहार जो है एंडेंजर्ड पाया जाता है, नीलगिरी ताहार, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लोगे, यहाँ पे पाया जाता है, that's it. Bharat six G vision document, five G के बाद अब इंडिया में एक टेलीकम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज के ऊपर एक ग्रुप बनाए बनाने की बात हो रही है। Even as India's forty five thousand villages lack four G connectivity, two G भी नहीं आता अच्छे से अगर बात करो तो, five G networks are still being built out. Why did the government put out a six G vision document? Vision document क्या है कि गवर्नमेंट का क्या विचार है उसके ऊपर। Government is delineating its own vision document. Government अपना विजन डॉक्यूमेंट रिलीज कर रही है कि गवर्नमेंट कैसे उस पर काम करना चाह रही है। एक्सेलरेट करना है इंडिया के वायरलेस डेटा कंजम्पशन को and assume the leadership in setting the standards for six G. ठीक, पहले क्या हुआ था, we were we have always been chasing U S A, South Korea. Five G के ट्रायल्स और फाइव जी के रोल आउट में भी हम साउथ कोरिया और यू एस ए के पीछे रह गए थे, राइट। तो इस बार हमें ट्रेल चेज मोड में काम ना करके हमें इसमें लीडर लीड लेना है। तो लीड लेने के लिए क्या करना होगा, डिले नहीं करना होगा इसके रोल आउट में, टेक्नोलॉजी के रोल आउट में। अगर हम जल्दी से टेक्नोलॉजी को रोल आउट करेंगे तो फ़ायदा क्या होगा, हमारे रूरल एरियाज़ में भी ये internet facilities at least four G तक पहुंचाने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं और इसके ऊपर डिस्कशंस इंडस्ट्री के साथ में स्टार्ट कर दी गई हैं, राइट। एक और प्योर फिजिक्स का रीज़न क्या है कि हम क्यों जल्दी कर रहे हैं सिक्स जी के लिए, ये आपके Prelims में आ सकता है। Application of science, frequencies generally increase in newer generation, जैसे फाइव जी से ज़्यादा फ्रीक्वेंसीज होंगी सिक्स जी में, ठीक। But the lower the frequency the longer a cell signal can travel, जितनी फ्रीक्वेंसी लोअर होगी उतना ज़्यादा सिग्नल ट्रेवल कर पाएगा। With the increasing data usage, lower frequencies in four G networks may not physically be able to keep up the demand for traffic. Data usage country में बढ़ रहा है, फ्रीक्वेंसी फोर जी में लोअर है, ठीक। फिजिकली ये डिमांड जो ट्रैफिक की हो रही है, जैसे आप लोग भी ऑनलाइन पढ़ रहे हो, तो उस डिमांड के साथ फोर जी मैच नहीं कर पाएगा। फोर जी में स्पीड कम होगी, लोअर फ्रीक्वेंसीज जो हैं वो डिमांड नहीं कैच कर पाएंगी। More data can travel in higher frequencies. अब डेटा के जो सेल्स हैं, भले ही लोअर फ्रीक्वेंसी लॉन्गर ट्रैवल करती है, लेकिन डेटा के जो सेल्स हैं वो सिक्स जी में बंडल्स काफ़ी फास्ट पेस्ड मैनर में ट्रैवल करेंगे, तो जिस वजह से लोअर कवरेज बेस स्टेशंस जो हैं जहाँ पे इंटरनेट टावर और ये सब रहता है, ठीक है, उससे भी सिंगल लार्ज सेल टावर से भी हम ट्रांसमिट कर पाएंगे, ठीक है। बेस स्टेशंस की फ्रीक्वेंसी बढ़ानी पड़ती है जब हमारे फोर जी नेटवर्क्स वगैरह रहते हैं, ठीक, लेकिन अब बेस स्टेशंस कम होंगे, फ्यूअर होंगे सिक्स जी के साथ। एवरी न्यू जनरेशन के साथ बेस स्टेशन कम होगा, लेकिन फिर भी डेटा जो है जल्दी से ट्रांसफर हो पाएगा। Beyond encouraging greater participation in standardization, standardization पता है क्या है? जो आप इक्विपमेंट बनाने जा रहे हो, राउटर्स, वाईफाई एटसेट्रा, या फिर टेलीकॉम टावर्स में जो टेलीकॉम गियर्स यूज होते हैं जो हमें चाइना से लाने पड़ते हैं, इंपोर्ट करने पड़ रहे हैं, ठीक, ये सारा इक्विपमेंट अगर स्टैंडर्ड्स पहले से सेट होंगे कि मिनिस्ट्री ऑफ टेलीकॉम किस ग्रेड के टेलीकॉम गियर्स को, टेलीकॉम टावर्स में जो इक्विपमेंट यूज होता है उसके स्टैंडर्ड्स क्या होंगे, वो पहले से सेट कर दिए जाएंगे, तो वाईफाई बनाने वाली कंपनीज, टेलीकॉम गियर्स बनाने वाली जो इंडिया की कंपनीज हैं, हालांकि बहुत कम हैं, उनको पहले से एक दिशा मिल जाएगी, डायरेक्शन मिल जाएगी, ठीक। और विजन डॉक्यूमेंट में ये भी कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट जो है रिसर्च को बढ़ाने के लिए फिनेंशियल हेल्प भी देगी सिक्स जी को रोल आउट करने में। Breakthroughs are most likely to advance connectivity goals. अगर ये टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रू हमने इंडिया में अचीव कर लिया, ब्रेक थ्रू को, जो भी नई यूनिक चीज़ अगर हमने इन्वेंट कर ली, तो इंडिया के जो कनेक्टिविटी गोल्स हैं कि भारत नेट में सरकार को आगे बढ़ाना है फटाफट से, तो टैलेंट को, एक कंपनीज में जो टैलेंट है और एकेडमिया में जो टैलेंट है उसको बढ़ावा देने के लिए फाइनेंशियल हेल्प सरकार देगी। गवर्नमेंट ने यह कहा है कि इसके लिए एक एपेक्स बॉडी सेटअप करी जाएगी to shepherd, to lead these group discussions through road blocks. जहां जहां पे इनको कोई बाधा आएगी, ऑब्स्टेकल्स आएंगे, तो ये एपेक्स बॉडी जो है वहां पे इनके लिए सोल्यूशन लेके आएगी सरकार से। Clear? Now some indicative goals are to guarantee every citizen a minimum bandwidth of hundred M B P S. जैसे जो आज जो मैं आपको स्पीड पे पढ़ा रहा हूँ वो हंड्रेड एम बी पी एस ही है, ठीक। तो जो ग्राम पंचायत में at least hundred M B P S रहे और हाफ अ टेराबाइट पर ग्राम पंचायत, माफ़ कीजिएगा, ग्राम पंचायत में half a terabyte per second, ठीक। तो पर सेकंड जो ट्रांसमिशन है half a terabyte per second होना चाहिए मिनिमम, और ये उद्देश्य रखा गया सिक्स जी ट्रायल्स का। अब blanket and blanket the country with over fifty million internet hotspots. Internet hotspot क्या होता है? आप मान लो अपने शहर की सबसे इंपॉर्टेंट बाजार में, मार्केट में घूम रहे हो, तो आप इंटरनेट हॉटस्पॉट से अपना मोबाइल नंबर, ओ टी पी दे के कनेक्ट कर सकते हो, राइट। तो ये इंटरनेट हॉटस्पॉट बिजली के खंभों पे, इस सब पे लगाए जाएंगे, इलेक्ट्रिकल पोल्स जो हैं, ताकि जहाँ पे इंटरनेट नहीं है उसको पूरा ब्लैंकेट किया जा रहा है। ब्लैंकेट क्या करता है? पूरी तरह से हम ओढ़ लेते हैं उसको। तो पूरे शहरों को ब्लैंकेट करने की सरकार मुहिम लेके आ रही है। इंटरनेट हॉटस्पॉट जगह जगह पे फैले होंगे, ठीक।
तो जैसे कि कहीं पे भी आप ट्रैवल कर रहे हो, आप इंटरनेट से डिस्कनेक्टेड नहीं हो। और वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये कहती है, इंटरनेट के जो फ़ायदे हैं आप सभी को पता है। हम पहले इलेक्ट्रिसिटी बिल भरने जाते थे, मोबाइल फ़ोन रिचार्ज कराने जाते थे, ठीक है, तो अब क्या है, पेटीएम से ही रिचार्ज हो जाएगा। अगर इंटरनेट बैंडविड्थ कम होती है रूरल इंडिया में तो क्या होता है, आज भी कुछ बच्चे फ़ोन करते हैं JVs I A S पे फीस पे करते टाइम कि मैम मैं शहर जाऊंगा, मेरे इंटरनेट नहीं आता गांव में, शहर में टेलीकॉम टावर के आसपास जाना पड़ता है बच्चों को बेचारों को, ठीक, और फिर वहाँ से वो ट्रांजैक्शन करते हैं। एक हमारा स्टूडेंट था अंडमान एंड निकोबार में, दो हज़ार बीस की बात बता रहा हूँ, he was quite happy कि मैम सर हमारे यहाँ जो है ये अंडमान एंड निकोबार है, अब हमारे यहाँ चेन्नई से अंडर सी एक पावर लाइन दी गई है, मतलब internet connectivity line under sea बिछाई गई है, जिसकी वजह से मैं अब इंटरनेट पे सेशंस ले पाऊंगा। तो this is the solution, right. और तुम लोगों के लिए सोल्यूशन तो पता ही है, टॉरेंट से जल्दी जल्दी मूवीज डाउनलोड हो जाएंगी, राइट, शहरों में जो बच्चे बैठे हैं। तो अंडमान एंड निकोबार को अंडर सी पावर लाइन से कनेक्ट किया गया है। और सिक्स जी का कंज्यूमर्स का बेनिफिट क्या होगा, वेबसाइट जल्दी से डाउनलोड होगी, ठीक है, वो गोला नहीं घूमता रहेगा, videos will look better and files will download faster and consequently U P S C का एग्जाम will become tougher. क्यों? क्योंकि we are going to be in the information age, we are already in the age of information overload, right. इतने सारे चैनल्स, इतनी सारी चीज़ें, क्या पढ़ना है वो ही नहीं पता, इसलिए तुम भटक जाते हो, है ना। तो न्यू जनरेशन ऑफ टेक्नोलॉजी, हर नई जनरेशन ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ जैसा हुआ है, फाइल्स वीडियो बेटर होगा, ठीक है। नाउ इस बार जो बाईजूस है वो स्क्रीन से बाहर ही आ जाएगा, मतलब समझ रहे हो ना। तो some of the innovations that the government envisions as six G powered connectivity boosters are solutions that already exist in other forms of telecom connectivity, four G वगैरह में, ठीक है। तो सैटेलाइट इंटरनेट ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसी के लिए मैंने इसको इनकॉर्पोरेट किया था। देखो अभी क्या है, तीन चार सॉल्यूशंस होते हैं। रूरल इंटरनेट क्यों नहीं आगे बढ़ बढ़ पा रहा, इसका इंग्लिश में नाम था, मनमोहन सिंह नाम था इसका, नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क, ठीक है, मनमोहन सिंह सरकार के दौरान। लेकिन बीजेपी ने इसको नाम दे दिया भारत नेट, ठीक। भारत नेट का ऑब्जेक्टिव क्या है, जो छह लाख पचास हजार ग्राम पंचायत हैं, सॉरी छह लाख पचास हजार विलेजेस हैं, दो लाख पचास हजार ग्राम पंचायत हैं, हम दो हज़ार दस से ये सपना दिखा रहे हैं इनको कि इनको इंटरनेट से कनेक्ट किया जाएगा। क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि बी एस एन एल की जो वायर आएगी वो अंडरग्राउंड आएगी, डिगिंग होगी, राइट। तो वो सारी जो चीज़ें होंगी, देखो इस चीज़ के लिए राखी मैं ये बताऊंगा, इंटरनेट का यूसेज मिनिमम कर दो। जब तक आप स्टूडेंट फेज में हो, इंटरनेट पे आप वो ढूंढो जो आपको ढूंढना है, ना कि इंटरनेट पे खो जाओ। कितनी ड्यूरेशन के लिए इंटरनेट ऑन करोगे? मान लो आपने डी एन ए आपको अच्छा लग रहा है या आपको हेल्पफुल लग रहा है, ठीक, आपको ये पता होना चाहिए कि हाँ मैं डी एन ए देखूंगी बस। उसके अलावा वहाँ पे आएगा आ, मतलब बिना पढ़े Prelims फोड़े, राइट, मतलब समझ रहे हो, आ जाता है ऐसा कई कई बार, वो तुम्हें इग्नोर करना है खुद ही, राइट, मतलब समझ रहे हो ना, how to get rank one without studying, ठीक, वो नहीं तुम्हें सुनना। फिर ये बोला कि ये फिफ्टी टॉपिक्स हैं, इसमें से ही फिफ्टी क्वेश्चंस आएंगे। तुम्हें ये देखना है कि तुम जो पढ़ रहे हो, वैसे तो मैं सारी टर्म्स वगैरह इसमें इनकॉर्पोरेट कर दे रहा हूँ, तुम्हें ये देखना है कि तुम जो पढ़ रहे हो उसमें पढ़ते पढ़ते तुम किसी वर्ड पे अटक गए, बस तुम्हें उसके लिए इंटरनेट ऑन करना है और वो जाके वापस आ जाना है। जैसे मान लो गंगा नहाने जाते हो ना, पानी ठंडा होता है, डुबकी लगाते हो वापस आ जाते हो, वहाँ पे बह नहीं जाना है इंटरनेट पे। इंटरनेट is an ocean कि तुम पूरे जिंदगी में अपने इंटरनेट का एक परसेंट नहीं कवर कर सकते, एक परसेंट भी बहुत ज़्यादा बोल दिया मैंने, ठीक। अब देखो गाइज क्या होता है कि इंटरनेट को ऑप्शन क्या है, रूरल इंडिया में हमारा स्लो क्यों चल रहा है, rural optical fibre network, district optical fibre network इसलिए स्लो चल रहा है कि अंडरग्राउंड ये अंडरग्राउंड वायर नेटवर्क को बिछाना पड़ेगा और भारत संचार निगम लिमिटेड को ये काम दिया गया है, ठीक, इस वजह से दिक्कत हो रही है, ठीक है। यहाँ पे देखो सेलुलर टावर बिछाएंगे तो दिक्कत, नक्सलाइट एरियाज में और भी दिक्कत है कि सेलुलर टावर ही तोड़ देते हैं वो लोग, ठीक। अब सैटेलाइट पे नक्सलाइट्स तो नहीं जा सकते, राइट। सैटेलाइट के जरिए इंटरनेट सेवा प्रोवाइड कराना बहुत आसान है, इसलिए एक तो होता है रीजनल वाईफाई लगा दिया, जैसे हमने बोला ना हॉटस्पॉट्स बनाएंगे, उस हॉटस्पॉट से रीजनल पूरे एरिया में वाईफाई कनेक्टिविटी आ जाएगी। यहाँ पे रिसेप्टर लग जाएगा घर के बाहर, ये रिसेप्टर घर के अंदर वाईफाई प्रोवाइड करेगा, या फिर सैटेलाइट से बहुत आसान है। तो अब सैटेलाइट टेक्नोलॉजी के जरिए जितना ज़्यादा फ्रीक्वेंसी सिक्स जी जो है उसके ज़रिए वाईफाई से इसे ट्रांसमिट करना बहुत आसान हो जाएगा, सैटेलाइट से इसे ट्रांसमिट करना आसान है as compare to four G etcetera. Four G का वाईफाई सैटेलाइट से यदि बीम होगा वो बहुत स्लो होगा, राइट, इस वजह से। तो डी एस एल वायर घर तक आती है। अभी जो है वाईफाई राउटर वाला सिस्टम वो ये है, ये हर जगह मुमकिन नहीं हो रहा क्योंकि वायर की कॉस्ट बहुत ज़्यादा आ जाती है, है ना। तो सैटेलाइट से जरिए आप देखो ब्रॉडकास्टिंग आज हम कर रहे हैं, कम्युनिकेशन में भी सैटेलाइट्स यूज हो रही हैं, डिजास्टर रेस्क्यू ऑपरेशंस में व्हीकल का जी पी एस ट्रैकिंग ये भी हम इसी से कर रहे हैं, मैरीटाइम हमारे ओशंस कहाँ पे हैं ये भी सैटेलाइट से हो रहा है। इसी तरह से सिक्स जी, क्योंकि सिक्स जी की स्पीड ज़्यादा है, अगर उसका सेवेंटी परसेंट भी घर तक पहुँचेगी तो काफ़ी हो जाएगी घर का इंटरनेट चलाने के लिए, ठीक ठीक है। तो इलॉन मस्क की स्पेसएक्स को, भारती एयरटेल को, वन वेब को एडमिनिस्ट्रेटिव क्लियरेंस सरकार जल्दी देगी ताकि हम सिक्स जी में फाइव जी और फोर जी में जैसे हम पीछे रह गए थे साउथ कोरिया यू एस ए से, इस बार हम पीछे ना रहें। तो ये इनका एप्लीकेशन पार्ट जो है वही UPSC पूछती है हमेशा, how will six G benefit over five G, how will six G provide more benefits over five G, ये इसका टॉपिक बन गया।
तो Andaman and Nicobar Islands relied on one G B P S link. यहाँ पे मैंने एडमिनिस्ट्रेटिव क्लियरेंसेज जो स्लो चलती हैं, सरकार ये बोल रही है उसको जल्दी जल्दी किया जाएगा। Situation improved vastly after islands were connected to Chennai by an undersea cable. ये भी मैंने आपको बता दिया। One G B P S था सिर्फ, अब उसको बढ़ाने के लिए सैटेलाइट और ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। ठीक है गाइस। Now ISRO ने reusable vehicle launch vehicle launch करने की बात करी है। इसको फटाफट से समझेंगे। देखो अभी क्या किया है, एक हेलीकॉप्टर के जरिए रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल को, लॉन्च व्हीकल क्या होता है, जैसे पी एस एल वी है, पी एस एल वी जब किसी सैटेलाइट को लॉन्च करता है तो वो खुद भी हवा में ध्वस्त हो जाता है, है ना, खुद भी आउटर एटमॉस्फेयर में डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिससे जनरेट होती है क्या, वेस्ट। इसको हम क्या कहते हैं, ई वेस्ट, या फिर हम इसको बोलते हैं कि जो सैटेलाइट वेस्ट है, जंक है, वो कॉलिजन भी हो रहा है। कॉलिजन मतलब हवा में टकरा जाते हैं वो ऊपर किसी और ऑब्जेक्ट से, इतना ज़्यादा वेस्ट हो गया thanks to China के सैटेलाइट लॉन्च। और ये अब ये सैटेलाइट रीयूजेबल का मतलब क्या है, ये सैटेलाइट का जो फर्स्ट फेज है वो सैटेलाइट को लॉन्च करके आएगा, ठीक। जैसे ये सैटेलाइट लॉन्च करने गई, ये एक सिर्फ व्हीकल है जो सैटेलाइट को लॉन्च करके खुद वापस आ जाएगा। Got it. First stage rocket falling after separation, ये रॉकेट अलग हो गया, सैटेलाइट को इसने वहां पे ड्रॉप कर दिया। स्पेस शटल जो है इंजेक्ट करेगी सैटेलाइट को ऑर्बिट में, उसके बाद वापस आ जाएगी, ठीक। Manoeuvre back to the earth with onboard computer controls. Computers इसमें रहेंगे जो इसको वापस आने के लिए लेके गाइड करेंगे ग्राउंड स्टेशन से। ये रहा ग्राउंड स्टेशन, ठीक। तो इसका फ़ायदा क्या है, जो स्पेस जंक हो रहा है, स्पेस वेस्ट हो रहा है, वो कम होने लग जाएगा। तो तीन चार स्टेजेस हैं, आप इसका डायग्राम वगैरह या कैसे। R L V is a winged vehicle that will take off like a rocket, glide back to land like a plane. Rocket की तरह ऊपर उड़ेगी शू करके, ठीक, वापस आएगी आराम से, ठीक, जैसे एक एरोप्लेन आता है या कोई भी फ्लाइट लैंड करती है, ठीक। Five thousand dollars conventional rocket को लॉन्च करने के फाइव थाउजेंड डॉलर्स लगते हैं for one K G payload. One K G मतलब अगर सैटेलाइट का वेट वन के जी है तो हर एक किलो के लिए फाइव थाउजेंड डॉलर्स लगते हैं। और ये कितने कितने किलो की सैटेलाइट्स होती हैं, तो उनको लॉन्च करने में करोड़ों रुपए जो खर्चा आता है। अब लॉन्च व्हीकल हम वापस ला सकेंगे और इसकी स्पीड कितनी होगी, five Mach. Five Mach means five times the speed of sound. Done. Indian Air Force का चिनूक हेलीकॉप्टर से ये टेस्ट किया गया है। Reusable launch vehicle reusable launch vehicle technology को डेमोन्स्ट्रेट किया है इंडिया ने। तो configuration of reusable vehicle is similar to that of an aircraft and combines the complexity of both launch vehicle and aircraft. Launch vehicle इतनी तेजी से ऊपर उड़ेगी लेकिन वापस ग्लाइडिंग पाथ के वे से आएगी अपनी सैटेलाइट को ऊपर ड्रॉप करके, और इसको रीयूज किया जा सकेगा अगले सैटेलाइट लॉन्च मिशन के लिए।
इंडिया ने पहली दफ़ा दो हज़ार दस में इसका परीक्षण, इसका एक्सपेरिमेंटेशन स्टार्ट किया था, लेकिन तब हमारा फोकस था हमारी एनिमी कंट्रीज पे, इसलिए हमें G S L V, G S L V mark three rockets को लॉन्च करना जल्दी ज़रूरी था हमारे लिए, इसलिए हमने आर एल वी को साइड पे कर दिया था इस प्रोजेक्ट को और जी एस एल वी पे ज़्यादा फोकस था। अब क्योंकि हमने G S L V mark three, G S L V develop कर लिए हैं, तो I S R O की, इसरो की जो रुचि है या जो फोकस है अब वो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल पे है, ताकि हम अगली सैटेलाइट लॉन्चेस को अफोर्डेबल बना सकें, उसमें हर बार नया रॉकेट हमें नहीं खरीदना पड़ेगा, राइट। इंडिया की जो करंट स्पेंड है आप यहाँ पे देखोगे पाँच सौ तीन सौ करोड़ रुपए आता है annual spend for satellite launches. Exclusive use of reusable launch vehicle will bring down the cost ten times, दस गुना खर्चा कम हो जाएगा, तीस करोड़ में लॉन्च पड़ेगी, डन। तो government to expand the definition of political risk under export guarantee scheme. मैं इंडिया का मैप अच्छा नहीं बना पाता, इसलिए मैंने मैप इनकॉर्पोरेट कर लिया था जिसको पढ़ते टाइम। देखो, हमारे एक्सपोर्टर ने यू एस ए में बैठे किसी व्यक्ति को, किसी कस्टमर को गुड्स बेची, ठीक। अब हो सकता है कि वो गुड्स पहुंचने के बाद वो बंदा पैसे ना दे, इस वजह से एक्सपोर्टर गुड्स को इंडिया से एक्सपोर्ट नहीं करता, ठीक है। लेकिन इसको कवर करने के लिए, इस रिस्क को कवर करने के लिए क्या बनाया जाता है, एक्सपोर्ट गारंटी कॉरपोरेशन, ठीक। अब ये एक्सपोर्ट गारंटी कॉरपोरेशन क्या करता है, इंडिया में बैठे एक्सपोर्टर का रिस्क कवर करता है। अगर डिफॉल्ट हो गया, पेमेंट वापस नहीं आई, ठीक है, या फिर रास्ते में ही गुड्स खरीदने से मना कर दिया, ऑर्डर कैंसिल कर दिया, लेकिन ऑर्डर ऑलरेडी टाइटैनिक पे है, मतलब शिपमेंट हो चुकी है, ठीक। इसको अभी तक जो रिस्क कवर करा जाता था वो सिर्फ यही होता था कि पेमेंट नहीं आई, डिफॉल्ट हो गया, तो वो पैसे कौन देगा, एक्सपोर्ट गारंटी कॉरपोरेशन देगा। एक्सपोर्ट प्रमोशन, कैपिटल गुड्स और ये सारी जो स्कीम्स हैं उसके अंडर ये सारा कुछ दिया जाता है, ठीक है। अब क्या किया गया है, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो मैंने उस दिन आपको डिटेल में समझाई थी, उसमें क्या किया जा रहा है कि डेफिनेशन जो पॉलिटिकल रिस्क की है इन इंश्योरेंस पॉलिसीज में, एक्सपोर्ट गारंटी कॉरपोरेशन की जो इंश्योरेंस पॉलिसी है उसमें अब तक टिल now indemnify यानी कि कॉम्पेंसेट किया जाता था एक्सपोर्टर्स को for the losses when the buyer turns insolvent, यानी कि डिफॉल्ट कर रहा है जब बायर, ठीक है, as well as political risk like war, war हो गया, चाइना रशिया यूक्रेन वॉर हो गया, शिप रास्ते में फंस गया, ठीक, या सुनामी आ गई या कुछ ऐसा, या फिर इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लग गई कोविड की वजह से, या लॉज चेंज हो गए, ठीक, but does not cover anti dumping steps और नॉन टैरिफ बैरियर्स। अब मान लो कि ये सारे टैक्स, ये सारे you know risk तो कवर्ड थे, लेकिन अगर इंडिया से कोई गुड्स चली, यूरोप ने बोला कि आपने इसमें बच्चों का चाइल्ड लेबर का यूज़ किया है, इसलिए हम इन गुड्स को पेमेंट नहीं करने देंगे। गुड्स पहुंच गई, यूरोप में पहुंच गई, जो कंपनी जो जॉन ने मंगवाई थी गुड्स उसने यूज़ भी कर ली, लेकिन यूरोपियन यूनियन ने जब जॉन पेमेंट करने लगा तो यूरोपियन यूनियन के बैंक ने इस पेमेंट को रोक दिया। हमारे एक्सपोर्टर की तो डूब गई नैया, पैसे डूब गए उसके, राइट। जो डॉलर्स के, पाउंड स्टर्लिंग के या यूरो के सपने वो ले रहा था, गए वो ख़त्म। अब क्योंकि ये पॉलिटिकल रिस्क की डेफिनेशन का मामला है, तो ऐसे केस में पॉलिटिकल रिस्क की डेफिनेशन को चेंज करने की बात हो रही है, यानी कि पॉलिटिकल रिस्क क्या होता है उस डेफिनेशन को चेंज किया जा रहा है, ठीक। अब अगर कोई ऐसे नॉन टैरिफ रिस्क वगैरह अराइज होंगे माल के पहुंचने के बाद, तो भारत सरकार का एक्सपोर्ट गारंटी काउंसिल उनको भी कवर करेगा, ठीक। तो ये फॉरेन ट्रेड पॉलिसी का जो टारगेट है कि हमें टू ट्रिलियन डॉलर्स की ट्रेड को अचीव करना है, उसके मद्देनज़र किया गया है। Exporters may soon be able to get insurance cover for some losses suffered on the account of importing countries sudden imposition of barriers या टैक्स इंक्रीज कर दिया, ठीक। अब उस एक्सपोर्टर को तो उसने गुड्स बेची थी सौ रुपये की, ठीक है, और जब यू एस में या यूरोपियन यूनियन में वो गुड्स बेची पहुंची तो बीस परसेंट टैक्स लगा दिया, एक सौ बीस रुपये की हो गई वो। अब इम्पोर्टर ने बोला कि मैं नहीं ले रहा, अब ये तो नुकसान हो गया ना, वो गुड्स वापस आएंगी, उन पे खर्चा होगा, ट्रांसपोर्टेशन दोबारा से होगा, राइट। कोई ऐसा तो है नहीं कि मेट्रो पकड़ी और पहुंच गई गुड्स, तो वो भी कवर होगा, बीस परसेंट एक्सपोर्ट गारंटी काउंसिल दे देगा कि चलो ठीक है आप सौ रुपये में बेचो, बीस रुपये हम देंगे हर प्रोडक्ट के लिए। डन। Now इसमें एक टर्म यूज किया गया बॉन्डेड वेयर हाउसेज, ठीक। F P T also does away with an earlier requirement for importers who store their merchandise in bonded warehouses. अब देखो इंडिया का ही मैप यूज करेंगे। मैंने क्या किया, मैंने महाराष्ट्र में एक गुड्स का फैक्ट्री लगाई, उस फैक्ट्री में मैंने कहा कि मैं मोबाइल फ़ोन प्रोड्यूस करूंगा, लेकिन उस मोबाइल फ़ोन के लिए सेमीकंडक्टर, जिसकी हम उस दिन बात कर रहे थे, सेमीकंडक्टर मेरे को इंपोर्ट करना पड़ रहा है कहाँ से, चाइना से या यू एस ए से। अब सेमीकंडक्टर को मैंने बोला कि मैं ड्यूटी नहीं दूंगा, कस्टम्स ड्यूटी नहीं दूंगा, क्योंकि मैं इनको इंपोर्ट करके दोबारा से इंपोर्ट करने वाला हूँ, ठीक, एक्सपोर्ट करने वाला हूँ किसको, जापान को, एशियन कंट्रीज़ को या फिर किसी और कंट्री को, ठीक। अब क्योंकि मैंने ये वादा दिया है तो गवर्नमेंट ने मुझे बोला कि ठीक है आप बॉन्डेड वेयर हाउस में अपनी गुड्स को पाँच साल या चार साल जब भी जब तक आप इसको मैन्युफैक्चर कर रहे हो तब तक यहीं पे रखो, ठीक। जब आप इसका ड्यूटी आपने नहीं दी, सौ रुपये की गुड्स आप लेके आए, आपको भारत सरकार के कस्टम्स डिपार्टमेंट को टेन परसेंट ड्यूटी देनी थी, लेकिन आपने नहीं दी, क्योंकि आप इनको भारत सरकार को एश्योरेंस दे रहे हो, या मैं भारत सरकार को ये एश्योरेंस दे रहा हूँ कि मैं इनको रिफर्बिश करके दोबारा से बना के फॉरेन कंट्री को बेचूंगा।
ठीक, तो उससे मैं डॉलर्स लेके आऊँगा भारत में वापस, ठीक है। फाइव ईयर्स के लिए बॉन्डेड वेयर हाउस में इनको रखा जाएगा, ठीक है। अब बॉन्डेड वेयर हाउस में क्या होगा, इसके लिए मुझे एक बॉन्ड भरना होगा, बॉन्ड का अमाउंट होगा उतना जितनी मुझे ड्यूटी देनी है। मैंने ड्यूटी नहीं पे की, लेकिन मेरे अमाउंट पे बॉन्ड बना दिया, मेरे को वो अमाउंट डिपॉजिट करना पड़ेगा डिपार्टमेंट के साथ या बॉन्डेड वेयर हाउस के साथ, और वो बॉन्डेड वेयर हाउस तभी वो बॉन्ड को लिक्विडेट करके मेरे पैसे देगा जब मैं उन गुड्स का फाइनली एक्सपोर्ट कर दूंगा कंट्री के बाहर और बिल दिखा दूंगा और पैसे मेरे अकाउंट में आ जाएंगे। ताकि जो मैंने भारत सरकार से वादा किया कि मैं विदेशी मुद्रा लेके आने के लिए ये कर रहा हूँ, तो वो वादा मैं पूरा करूँगा, तभी मेरे को बॉन्ड के पैसे वापस मिलेंगे। अब इसमें ठीक है ना सारा कुछ कि भाई तुमने एश्योरेंस दिया, उन्होंने बोला बॉन्ड साइन करो, है ना, पैसे डिपॉजिट कराओ, लेकिन इसमें क्या होता है, पैसा स्टक हो जाता है, है ना। वो मान लो मैंने सौ करोड़ की गुड्स में लेके आया, दस परसेंट टैक्स यानी कि दस करोड़ की मुझे बॉन्ड बनवानी पड़ेगी। अब वो बॉन्ड मेरे किसी काम की नहीं है, दस करोड़ मेरे अटक गए, क्यों ना मैं एक सौ दस करोड़ का माल ले आऊँ और एक सौ दस करोड़ का माल एक सौ बीस करोड़ का बना दूं। इसीलिए बॉन्डेड वेयर हाउस को ख़त्म कर दिया गया है, राइट। यानी कि आपने सिर्फ एश्योरेंस दे दिया, एक्सपोर्टर ने, इंपोर्टर ने सिर्फ एश्योरेंस दे दिया, इंपोर्टर ने सिर्फ एश्योरेंस दे दिया कि वो उन गुड्स को दोबारा से एक्सपोर्ट करेगा, तो बात ख़त्म, ठीक। New open ended foreign trade policy लाई गई है, shifting from the earlier five year period to now. पहले क्या होता था, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार बीस की थी, उससे पहले वाली दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार पंद्रह की, अब ये खत्म कर दिया, बोला कि open ended foreign trade policy है। ये मैंने आपको पिछले दिन के न्यूज़ एनालिसिस में फर्स्ट अप्रैल वाले में समझाया था। क्लियर है गाइज? तो फीचर्स क्या हैं इसके, इसको आप पढ़ लोगे, ये पिछली डी एन ए को भी आप कवर कर लो, डेली मैं करते रहूँगा, टाइम थोड़ा सा इधर उधर हो रहा है अभी, लेकिन इसको सेट करेंगे जब एक बार हमारा स्टूडियो कंप्लीट हो जाता है, घर पे जो इंटरैक्टिव पैनल वगैरह आ जाएगा, then it will be easy for me. Now <clears throat> India wants to become a one trillion dollar tourism economy by twenty forty seven. Krishna Reddy sir का ये कहना है, हमारे मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म का। तो two mega two mega trail जिसके लिए करी जा रही हैं, एम एस एम ईज को एम्पावर करा जा रहा है, जी ट्वेंटी के अंडर टूरिज्म वर्किंग ग्रुप है, ठीक। अब देखो जनता क्या हो रही है ना, पूरे वर्ल्ड में सेवन बिलियन पॉपुलेशन से भी ज़्यादा है, एस्पिरेशनल लोग हैं हम, ठीक। एस्पिरेशनल मतलब घूमना फिरना सबको अच्छा लग रहा है ना। अब ऐसे केस में जो इंटरनेशनल टूरिज्म है वो बढ़ेगा, इंटरनेशनल विजिटर्स जो हैं हंड्रेड मिलियन इंटरनेशनल विजिटर्स हमें अट्रैक्ट करने हैं ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक, जब भारत का हंड्रेड ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस होगा। इसलिए आप देखते हो कि अभी सेवेंटी फाइव ईयर्स के चलते हम क्या कर रहे हैं, हमने काफ़ी सारी स्कीम्स लेके आए हैं टूरिज्म के लिए, हृदय स्कीम, और हमारे जो आ, ये साइट्स हैं उनको भी हम इम्प्रूव कर रहे हैं, ताजमहल वगैरह और ये सबको इम्प्रूव करना और इनको प्राइवेट सेक्टर को रख रखाव के लिए देना, ठीक। In order to give an impetus to tourism sector this year, Vision India twenty twenty three observe किया जा रहा है, a program which invites the entire world to explore India. तो union minister also said that first G twenty जो टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की मीटिंग है जो रन ऑफ कच्छ गुजरात में करी गई थी, उसमें दो सौ बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज, चालीस UNESCO listed world heritage sites, states and national archaeological sites और काफ़ी लिविंग टेम्पल्स और प्रेयर सेंटर्स को हाईलाइट किया गया था, ठीक है। हमारी जो हेरिटेज प्रॉपर्टीज़ हैं उनको दर्शाया जा रहा है वर्ल्ड को। डिजिटाइजेशन किया जाएगा इसमें, ई वीज़ा, काफ़ी कंट्रीज जो बुद्धिस्ट कंट्रीज़ हैं, हमारी कंट्री क्या है बुद्धिस्ट टूरिज्म ऑफ सर्किट में पड़ती है, है ना, तो इंडोनेशिया, कोलम्ब, यहाँ तक जो जाता है नेपाल से होके ये सब है ना, तो उस सर्किट को, अब उन कंट्रीज़ को जो एशियन ग्रुप ऑफ कंट्रीज़ की कुछ कंट्रीज़ हैं उनके यहाँ से आने वाले ट्रैवलर्स को वीज़ा ऑन अराइवल फैसिलिटी हम दे रहे हैं, ताकि डिजिटाइजेशन, स्किलिंग टूरिज्म के लिए, जैसे हम बोलते हैं ना कि टूर जो प्रवासी आते हैं हमारी कंट्री में उनको रिस्पेक्ट से ट्रीट किया जाए, टूरिज्म एम एस एम ईज बनाई जाएंगी, टूरिज्म फोकस्ड एम एस एम ईज जो इन टूरिस्ट को फ़ायदा पहुंचाएंगी, ठीक है, मतलब कुछ ना कुछ उनको फैसिलिटेशन देंगी। डेस्टिनेशन मैनेजमेंट होगा कि छोटे छोटे एयरपोर्ट्स भी बनाए जा रहे हैं क्योंकि टूरिस्ट के पास टाइम कम होता है, तो शिमला एयरपोर्ट, राइट, छोटे छोटे एयरपोर्ट ताकि ये सिटीज़ को कॉरिडोर के वे में, टूरिज्म कॉरिडोर के वे में कनेक्ट किया जा सके। तो इसी प्रक्रिया के, इसी प्रोसेस के अंडर नर्मदा ट्रेल किया जा रहा है from Amarkantak in Madhya Pradesh to Arabian Sea, the Kaveri river trail, the west coast trail from Kutch to Kanyakumari and the east coast trail from West Bengal to Kanyakumari. ठीक है। Observing that India's topography makes the country an ideal destination for sustainable adventure tourism, the government is giving it a major push. ठीक है, तो अब आते हैं एडिटोरियल्स पे क्विकली। ऑटिज्म के लिए एक नेशनल प्रोग्राम की ज़रूरत है। एक तो राइटर ने इसमें ये कहा है, मेन स्ट्रीम आर्टिकल नहीं है तो थोड़ा सा इसको हम कर सकते हैं। ऑटिज्म क्या होता है, कुछ बच्चे होते हैं वो आंख मिलाने से डरते हैं, ठीक है, उनका रिएक्शन कम होता है, difficulty in listening, slow to respond to verbal requests, great ability to remember detailed facts and numbers. उनकी एबिलिटी होती है, जो तारे ज़मीं पर आपको दिखाया गया ना कि भाई वो बच्चा डिफरेंटली एबल्ड होता है, इसलिए हमारे यहाँ पे डिसेबल्ड को डिफरेंटली एबल्ड कहने लगे। तो not able to sustain a long back and forth conversation, उनका स्पैन ऑफ अटेंशन कम होता है। तो ऐसे बच्चों की तादाद हमारी कंट्री में बढ़ती चली जा रही है, उसके चलते सरकार को एक नेशनल प्रोग्राम ऑन ऑटिज्म की ज़रूरत है, हम लॉन्च करने की ज़रूरत है, ठीक है। नोटेबल डिफरेंसेस, कल्चरल डिफरेंसेस देखे देखे जा रहे हैं in who gets a clinical diagnosis of autism and who doesn't. तो एवरेज I Q कम होता है। यूनाइटेड किंगडम्स में देखा जाता है कि ऐसे बच्चों में ऑटिज्म में वर्बल दिक्कतें आती हैं, ठीक है। इंडिया में Significant majority of children in India clinical diagnosis में देखा गया इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी होती है। तो ऑटिज्म तरह तरह का पाया जाता है, डिफरेंट कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में ऑटिज्म डिफरेंट हो जाएगा। यूनाइटेड किंगडम्स में बच्चे हकला के बोलते हैं या रुक रुक के बोलते हैं। इंडिया में बच्चे बोलते ठीक हैं लेकिन इंटेलेक्चुअल डिसेबल्ड इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड होते हैं, लिमिटेड वर्बल एबिलिटी होती है उनकी, जो ऑटिज्म से सफ़र करते हैं। तो ऐसी चीज़ें जो biochemical pathways biochemical pathways disturb होने की वजह से एक बच्चे में कोर ऑटिज्म के सिम्टम्स दर्शाती हैं, उनको एक अटेंशन पे करने के लिए क्या करना चाहिए, एक कंसर्टेड फोकस्ड ऑटिज्म के ऊपर नेशनल प्रोग्राम की ज़रूरत है। अर्ली इंटरवेंशंस अगर हों ऐसे बच्चों में तो वो बच्चे जैसे जैसे उनकी एज डेवलप होती है न्यूरो डेवलपमेंटल कंडीशंस उनकी बढ़ने लग जाती हैं, तो इसीलिए पॉलिसी होगी तो ज़्यादा अच्छे से काम हो पाएगा। ठीक है, क्यों नीड है नेशनल प्रोग्राम की? To link researchers, clinicians, service providers to the endusers in the autism community in India. So a program of this scale needs three essential components. Number one, research, training non-specialists, ठीक है। Third, building public awareness can serve to reduce stigma. अब जिन बच्चों में ऑटिज्म होता है उनमें क्लासरूम में बच्चे हंसने लग जाते हैं, ये सब करने लग जाते हैं। अगर अवेयरनेस बिल्ड करी जाएगी माँ बाप में, उन बच्चों के भी जो नॉर्मल हैं और उन बच्चों के भी जो ऑटिज्म से सफ़र कर रहे हैं, तो तारे ज़मीं पर जैसे वो मम्मी के साथ बच्चे की लड़ाई होती रहती है, वो सब नहीं होगा। ठीक, बियॉन्ड कस्टम्स। अब यहाँ पे ये कहा जा रहा है, ये जो कस्टम्स वेवर दिया गया है कि कस्टम्स ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में, सिर्फ इसी के चलते टू ट्रिलियन डॉलर हो जाएगी हमारी ट्रेड, ये गलत है। बोला जा रहा है कि इसमें और कुछ भी किया जाए। ठीक है, एक तो ये है फॉरेन ट्रेड पॉलिसी में। एक और क्या मेजर लिया गया कि भाई रेयर डिजीजेस के ऊपर जो कस्टम्स ड्यूटी लगती है, रेयर डिजीजेस वो होती हैं जो बहुत कम लोगों को में पाई जाती हैं, अब उनका ट्रीटमेंट काफ़ी कॉस्टली हो जाता है, तो सिर्फ कस्टम्स ड्यूटी उन मेडिसिन्स पे जो रेयर डिजीजेस के ट्रीटमेंट में यूज़ होती हैं उन पे कम लगाई जाएंगी। सिर्फ कस्टम्स ड्यूटी कम कर देने से कुछ नहीं होगा। We need to go beyond customs duty, क्योंकि इनका जो इलाज है, national policy on rare diseases ये कहती है कि एक दस केजी के वेट के बच्चे के लिए एनुअल कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट जो है वो दस लाख रुपए से एक करोड़ तक आती है। ठीक है, और ट्रीटमेंट पूरी उम्र चलता है, तो ऐसे केस में काफ़ी ज़्यादा पैसा बच्चे का खर्च होगा। ठीक है, बेसिक कस्टम्स ड्यूटी दस परसेंट की सरकार ने इसलिए जो मेडिसिन रेयर डिजीजेस को ट्रीट करने में यूज़ होती हैं उस पर बेसिक कस्टम्स ड्यूटी हटा दी है, लेकिन इनके इलाज की कॉस्ट इतनी ज़्यादा प्रोहिबिटिव होती है कि सिर्फ बेसिक कस्टम्स ड्यूटी हटाने से कुछ नहीं होगा। राइटर सिर्फ इसकी ये मांग कर रहे हैं कि और ज़्यादा दी जाए। रेयर डिजीजेज में बच्चों की फैमिली को राष्ट्रीय आरोग्य निधि से बीस लाख रुपए मिलते हैं। ठीक है, इन रेयर डिजीजेज को ग्रुप वन, टू और ग्रुप थ्री में डिवाइड किया गया है। Group three diseases for which a definitive treatment is available but challenges are to make optimal patient selection. ठीक है, पेशेंट जो सिलेक्ट किया जाए क्योंकि उसको बीस लाख रुपए मिलेंगे, तो ऐसा नहीं हो कि कोई पेशेंट डिजर्व नहीं करता उसको भी ट्रीटमेंट दे दिया। तो इसका प्रोसीजर, इसका प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफिकेशन काफ़ी स्ट्रिक्ट रखा गया है, ठीक। Beneficiaries for such financial assistance would not be limited to B P L families, क्योंकि इलाज इतना महंगा है कि कोई ए पी एल यानी कि अबव पॉवर्टी लाइन फैमिली भी है वो भी बी पी एल हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। तो अब ये कहा जा रहा है पी एम जन आरोग्य निधि के जरिए जो स्कीम के फाइनेंशियल असिस्टेंस दिए जाएंगे, ये इसके ब्रॉड फीचर्स हैं, ये आप पढ़ लोगे, जो हमने पिछले दिन डी एन ए में अपने हिंदू न्यूज़ एनालिसिस में कवर करे थे। कवर में सारा कुछ करूंगा, अगर कुछ मिस हो जाएगा उस पर जो एडिटोरियल आएगा उसमें ये फैक्ट्स रहेंगे। अगर आपका कुछ डी एन ए मिस हो गया है पहले तो उसी को जाके देख लो, अगर नहीं देख पाते तो एटलीस्ट इन फैक्ट्स को कवर कर लो। पिछले डी एन ए में, सैटरडे के डी एन ए में मैंने फॉरेन ट्रेड पॉलिसी काफ़ी डिटेल में पढ़ाई थी, ये उसी का रेपिटेशन है। क्राउड फंडिंग को भी इसमें स्थान दिया गया है हमारी national policy on rare diseases में। क्लियर। अब जापान इंडो पैसिफिक जियोपॉलिटिक्स की एडिटोरियल में बात करेगी। इसमें यह कहा गया है कि Japanese prime minister Fumio Kishida जब इंडिया आए तो उन्होंने दोबारा से वो पॉइंट दोहराए जिसमें कि जापान का जो न्यू प्लान है for free and open Indo Pacific ocean, ठीक। इंडिया ने जापान को जो है रिप्लेस किया है एज the third largest और फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमिक पावर, लेकिन फिर भी जापान इंटरनेशनल ट्रेड पे काफ़ी डिपेंड करता है, राइट। तो इसके मद्देनज़र इंडो पैसिफिक ओशन में freedom of navigation and rule of law को ऑब्जर्व करना जापान के लिए ज़रूरी है, क्योंकि जापान एक लीडिंग इकोनॉमी है। और इसी के चलते deepening of Japan India special strategic and global partnership को दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों ने आगे बढ़ाने की बात की है जब ये मीटिंग हुई दिल्ली में दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों के बीच में, ठीक है। और ग्लोबल बायलैटरल इश्यूज पे भी दोनों कंट्रीज एक कॉमन रुख अपनाती हुई आ रही हैं। तो new plan for freedom of Indo Pacific lays stress on the need to uphold the rules based order. Rules based order मतलब United Nations Convention on Law of Sea को या United Nations freedom of navigation को रिस्पेक्ट किया जाए। टेरिटोरियल सॉवरेंटी के ऊपर चाइना जैसे कब्जे कर रहा है वो ना करा जाए। जापान की नई पॉलिसी फोकस करती है काफ़ी सारे जो चैलेंजेस वर्ल्ड में देखने को मिल रहे हैं, Ukraine war, food security, cyber space, जैसे साइबर अटैक्स हो रहे हैं ये सब, ठीक, और साइबर स्पेस का गवर्नेंस, डेटा कहाँ पे स्टोर होगा, और उसी के साथ साथ freedom of navigation in the high seas. Then इस जापान की इस पॉलिसी में ये रियलाइजेशन भी है that Japan को और भी ज़्यादा कुछ करना होगा, जिम्मेवारी लेनी होगी इस रीजन में। सिर्फ क्वाड्रिलेटरल बनाने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ ए यू के यू एस जो बनाई गई हैं ग्रुपिंग्स उनसे काम नहीं चलेगा। Japan being a part of Indo Pacific, Japan ये अपनी जिम्मेवारी को समझता है और इसी के चलते जापान ने जो freedom of Indo Pacific policy launch करी है उसमें चार पिलर्स को, फोर पिलर्स ऑफ कोऑपरेशन को आइडेंटिफाई किया है, जिसमें कि इंडिया की साझेदारी इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, चार पिलर्स में से पिलर नंबर वन है principles for peace and rules for prosperity. Number two, addressing challenges in an Indo Pacific way. Number three, multi layered connectivity. Number four, extending efforts for security and safe use of the sea to the air. ठीक है, सेफ यूज ऑफ सी है, ऐसा नहीं है कि मिलिटराइजेशन ऑफ सी हो रहा हो, जैसे ये ताइवान और चाइना में इतने सारे जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स लगाने की बात हो रही है, ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। डन। Now first pillar में जापान ने ये पॉइंट आउट किया है जो वल्नरेबल कंट्रीज हैं वो वो हैं जहाँ पे रूल ऑफ लॉ सफ़र होता है, जैसे United Nations Convention on Law of Sea को अगर ऑब्जर्व नहीं किया जाएगा, इस कानून को ऑब्जर्व नहीं किया जाएगा, तो फिलीपींस के कुछ आइलैंड्स के ऊपर चाइना ने कब्जा कर लिया, तो ये छोटी कंट्रीज वल्नरेबल हो जाती हैं। पिलर वन इसको रिकॉग्नाइज कर रहा है। कौन सा pillar one? Principles of peace. ठीक है, Japan wants to engage in economic development programs such as promoting the implementation of G twenty principles for quality infrastructure investment. Japan जो है क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट करेगा इन सीज में, इनके पोर्ट्स बनाना, इन कंट्रीज के छोटी कंट्रीज के पोर्ट्स वगैरह को बनाना। Second pillar expansion of cooperation की बात करता है for freedom of Indo Pacific by incorporating realistic and practical projects. India के साथ कोऑपरेट करना साइबर सिक्योरिटी में, ग्लोबल हेल्थ में, ये सारा कुछ। और जापान कनेक्टिविटी के लिए भी बातें कर रहा है, connectivity projects bilaterally with many countries in the Indo Pacific. ठीक है, सेकंड पिलर ये हो गया expansion of cooperation. Third pillar, the three areas identified for introducing more such projects are Southeast Asia, South Asia and South Pacific. तो जो इंडो पैसिफिक को लेंथ एंड ब्रेड्थ को कवर करने वाले एरियाज हैं, थर्ड पिलर के तहत अपनी freedom of Indo Pacific policy में जो चार पिलर्स हैं उसमें से थर्ड पिलर के तहत इन रीजन्स की कंट्रीज के साथ पार्टनरशिप किया जाएगा, इंक्लूडिंग इंडिया। ठीक है, तो राइटर ने इसमें यह कहा है कि जापान कहीं दूर नहीं जा रहा। ठीक है, जापान ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस जो दे रहा है, तो जापान ने गुड बाय नहीं कहा है अभी freedom of Indo Pacific navigation या इंडो पैसिफिक सिक्योरिटी को। ठीक है, जापान के किशिदा जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने ये कहा कि इसमें सरकार खुद से ऑफिशियल डेवलपमेंट, यानी कि जो ये बड़ी कंट्रीज़ है ना, यू एस ए, जापान, यू के, ये ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस देती हैं छोटी कंट्रीज़ को। अब इसमें जापान अपना जो ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस दे रहा है, अगले दस सालों के लिए उसने कमिटमेंट करी है कि पिचहत्तर बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट मोबिलाइज करवाएगा, इधर खुद जापान खुद या प्राइवेट जो फंड्स हैं इंडो पैसिफिक रीजन कंट्रीज़ के, उनके ज़रिए दो हज़ार तीस तक। जापान खुद कुछ पैसा लगाएगा पच्चीस तीस बिलियन डॉलर, लेकिन उसके चलते उन कंट्रीज़ को भी कहा जाएगा, छोटी कंट्रीज़ को साउथ एशिया, ईस्ट एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में, कि आप भी इन्वेस्टमेंट करो तो हम करेंगे। इस हिसाब से पिचहत्तर बिलियन डॉलर का private capital, public capital mobilise होगा, सरकारों का कैपिटल और प्राइवेट उद्योगों का, चाहे अदानी हो चाहे और देश के बड़े बड़े उद्योगपति हों, वो भी पैसा लगाएंगे। एक जापान जो डीपली इन्वेस्टेड है इंडो पैसिफिक स्टेबिलिटी और प्रॉस्पेरिटी में, वो इंडिया के लिए अच्छा है। तो राइटर्स ने ये कहा है कि भाई देखो, कोई आशंका की, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम ये सोच रहे थे कि जापान विड्रॉ कर रहा है, सयोनारा हो रहा है, सयोनारा मतलब नो गुड बाय फॉर जापान। अब जापान गुड बाय नहीं कर रहा है इंडो पैसिफिक को, इंडो पैसिफिक में कमिटेड है। और अगर जापान इंडो पैसिफिक में कमिटेड है, इंडिया जैसी कंट्री के लिए जो कि एक अम्ब्रेला, जो कि एक साख ढूंढ रही है कि इंडो पैसिफिक में अकेले ना पड़ जाए इंडिया, चाइना के खतरे हैं, freedom of navigation, China Taiwan, China Hong Kong, China North Korea, ये जो चैलेंजेस हैं इनके मद्देनज़र इंडिया को जापान जैसी बड़ी कंट्री के ऐसे ऐलान करने से फ़ायदा मिलता है। डन। ये था हमारा आज का daily the Hindu news and editorial analysis. जो भी टॉपिक हम कवर कर रहे हैं न्यूज़पेपर में, कोशिश है कि न्यूज़ हम सारी कवर करें, एडिटोरियल्स जो रिपीट होते हैं उनको हम कवर नहीं करेंगे, जितना हमारे एग्जाम के लिए इनफ है। ये चार प्रिंसिपल्स वगैरह आप इंडो जापान के नोट कर लो, that is enough for you. Done guys, thank you, bye bye. और अपनी प्रिपरेशन को अगर आप स्ट्रीमलाइन करना चाहते हो, कुछ प्रिपरेशन में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप हमारे मेंटरशिप कोर्स या जी एस का जो फोकस्ड बैच अभी दस अप्रैल से स्टार्ट होने जा रहा है, आप उसमें भी एनरोल कर सकते हैं। ऑनलाइन कोर्सेज के कुछ प्राइसेस वगैरह हमने रिवाइज़ करे हैं, अब नया रिवीजन होने जा रहा है, उससे पहले पहले आप एनरोल कर सकते हो अगले बैचेस दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए। पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री पूरा उसमें कवर किया जाएगा गाइस। Done, thank you.